Hello everyone, hope so you all are fine. This is lecture 2 of economic series pt 365 and today we will start from fiscal policy. पिछले वीडियो में हम लोगों ने कवर किया था growth, development and poverty alleviation. आज स्टार्ट करते हैं fiscal policy से। देखो, सबसे पहले समझते हैं what is fiscal policy. In most of country में, दुनिया की जितनी भी लगभग आज डेमोक्रेटिक कंट्री है, उसकी जो इकोनॉमिक पॉलिसी है, इकोनॉमिक पॉलिसी मतलब देश की जो अर्थव्यवस्था है ना, वो दो इंस्टीट्यूशन मिलके चलाती है। फर्स्ट तो government itself and second one is जो है वहाँ की सेंट्रल बैंक। जैसे इंडिया के केस में ये सेंट्रल बैंक हो जाता है आरबीआई। मीन्स ये दोनों मिलके ये तय करता है कि देश का आर्थिक नीति कैसा होगा। तो जिस काम को गवर्नमेंट करता है उसे हम लोग नाम देते हैं fiscal policy की, और जिस काम को सेंट्रल बैंक करता है उसे नाम देते हैं हम लोग मॉनेटरी पॉलिसी की। हालांकि fiscal policy का हिंदी मीनिंग और भी इंटरेस्टिंग है, जिसका मतलब होता है राजकोषीय नीति। देखो, होता क्या था एंशिएंट टाइम्स में, जब मोनार्की सिस्टम होती, राजा का सिस्टम होता, तो राजा का ये एक कोष हुआ करता था, जिसमें क्या होता था कि प्रोविज़न ऑफ टैक्स था, जो भी पीपल टैक्स यानी कि कर पे करते थे, चाहे in the form of gold, silver, food grain, rupees, इन सब के मामले में जो भी कर प्राप्त होता वो राजा एक भवन में रखता, और उसके बाद राजा अलग-अलग डेवलपमेंटल प्लान जैसे कि road, agriculture, infrastructure etcetera etcetera के लिए वो खर्च करता। सेम जब आज मोनार्की से हटके हम लोग डेमोक्रेसी में आ गए हैं, तो ये रोल प्ले किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, जिसमें कि गवर्नमेंट का मेजर काम होता है इकोनॉमिक पॉलिसी रिलेटेड क्या कि पहले तो टैक्स का प्रोविज़न लगाना कि किस व्यक्ति को कितना कर देना है, एंड सेकंड कि गवर्नमेंट किन किन एरिया में स्पेंडिंग करेगी, कितना खर्च करेगी, ये चीज़ हमें पता चलता है ईयरली बजट से। तो बजट में गवर्नमेंट बताती है कि this year we will going to spend that much amount in different different sectors. उसकी, अ, उसके बाद जो अलग होती है वो सेकेंड होती है monetary policy. Monetary policy RBI के द्वारा तय की जाती है हमारे देश में। आरबीआई मतलब सेंट्रल बैंक के द्वारा ये तय होती है। इसमें मेनली ये बताते हैं कि इंटरेस्ट रेट और सप्लाई ऑफ मनी। यहाँ पे जो इंटरेस्ट रेट होगा, मतलब कि जब मनी फ्लो करेगी फ्रॉम वन इंस्टीट्यूशन से अनदर इंस्टीट्यूशन, लाइक मान लीजिए one bank to another bank और आरबीआई से दूसरी bank plus bank to individual, जैसे कि हम लोग जब बैंक से लोन लेते हैं, इन तीन सिनारियों में क्या टैक्स रेट होगी, इंटरेस्ट रेट क्या होगी, वो डिसाइड किया जाएगा आरबीआई के द्वारा। एंड ये सप्लाई ऑफ मनी को रेगुलेट करते हैं at the time of inflation.
तो both fiscal policy and monetary policy क्या है कि एक ये इकोनॉमिक टूल्स है यूज टू मैनेज और स्टिमुलेट द economy. Economy को मैनेज करने के लिए उसको स्टिमुलस, स्टिमुलस मतलब कि economy की ग्रोथ को ऊपर करने के लिए, कभी इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा है तो इन्फ्लेशन को कम करने का काम, इन सभी का काम जो है वो fiscal policy and monetary policy के द्वारा तय किया जाता है। Next we will start our first article, status of government finances. देखो फर्स्ट आर्टिकल क्या कहता है गवर्नमेंट फाइनेंसेस में कि पहले तो स्टेटस ऑफ गवर्नमेंट फाइनेंसेस का मतलब क्या है कि गवर्नमेंट को किस एरिया में फाइनेंस कर पर, करना पड़ रहा है, उसकी वजह से क्या कुछ इम्पैक्ट पड़ रहा है गवर्नमेंट में। तो सबसे फर्स्ट आर्टिकल कहता है करंट अकाउंट डेफिसिट के बारे में। अब करंट अकाउंट डेफिसिट को जानने के लिए सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा what is balance of payment. ठीक है, तो देखिए समझते हैं बैलेंस ऑफ पेमेंट को। देखिए कोई भी कंट्री जो है अभी इस प्रेजेंट वर्ल्ड में वो दुनिया से इंपोर्ट करती है और अपनी सामान को एक्सपोर्ट करती है। इंडिया भी उसी तरह से कुछ सामान क्या करती है वर्ल्ड से अपने घर मंगवाती है और इंडिया से हम लोग कुछ सामान वर्ल्ड में डिफरेंट डिफरेंट कंट्री को बेचते हैं। जब हम किसी कंट्री से सामान मंगवाते हैं तो चूँकि हम उसको, हमें पे करना होता है उसे डॉलर में। क्यों डॉलर में पे करते हैं? Because dollar is a internationally accepted currency, that's why हमें हर सामान की कीमत मोस्ट ऑफ द केस में, हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, कुछ कंट्री से हम लोग रुपए में भी डील कर रहे हैं, जैसे अभी ईरान से हमारा डील चल रहा है, पेट्रोल जब हम लेते हैं तो उससे हम रुपीज़ में ही पे करते हैं, बट मोस्ट ऑफ केस में क्या होता है, हमको, हमें उसे डॉलर में पे करना होता है। और जब हम कोई सामान को दुनिया को बेचते हैं तो वो हमें डॉलर देता है। ठीक है, सिंपल से ये रूल है। अब इस चीज़ को कहते हैं फॉरेन ट्रेड। फॉरेन ट्रेड में यदि आप ऐसा सोचो कि आप बहुत सारा सामान को क्या करते हो, इंपोर्ट करते हो, मतलब सपोज करो कि ढेर सारा, ढेर सारा ऑयल जो है आप खरीद रहे हैं, इसके लिए हमें तब ढेर सारा पेमेंट करना होगा बाहर की दुनिया को, जिसकी वजह से क्या होगा, हमारे पास जो है डॉलर की कमी हो जाएगी और इस चीज़ को कहते हैं डेफिसिट। जब आप इंपोर्ट बहुत ज़्यादा करते हैं और बेचते बहुत कम हैं, ये बहुत ज़्यादा होता है, तो इस चीज़ को कहते हैं डेफिसिट। इसका जस्ट अपोजिट कंडीशन कि हम मान लो दस रुपये का सामान ही मंगवा रहे हैं या दस डॉलर का ही सामान बाहर के देश से हम अपने यहाँ मंगवा रहे हैं, बट हम बेच रहे हैं सौ डॉलर की सामान को, तो इससे क्या होगा, सरप्लस। अब जो सरप्लस का मतलब क्या हो जाएगा कि टेन डॉलर तो मान लो चला गया, और हंड्रेड डॉलर हमें आ रहा था दुनिया से, तो हंड्रेड डॉलर में से टेन डॉलर यदि चला जाता है तो नाइन्टी डॉलर जो है ना, ये हमारे पास क्या हो गया, रिजर्व हो गया। ये रिजर्व आरबीआई के कंट्रोल में रहता है, जिसे कि हम लोग फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हमारा तब ग्रोथ करेगा कि जब हम इंपोर्ट को अपना रेगुलेट करें और एक्सपोर्ट को एज मच एज पॉसिबल हो हम लोग बढ़ा बढ़ाए इसे, ठीक है। <clears throat> तो इन चीज़ों का हिसाब कि पूरी की पूरी ईयर में कि कौन सी सामान हमने कब इंपोर्ट किया, कितना का इंपोर्ट किया, कितना पैसा हमारे कंट्री में डॉलर में आया, तो इन सभी चीज़ का हिसाब रखने के लिए एक अकाउंट मतलब एक सपोज कीजिए ना डायरी बनाया जाता है। जैसे हम लोग भी कोई हिसाब करते हैं तो उसके लिए क्या करते हैं, रूम की एक्सपेंस होती है स्टूडेंट लाइफ में, तो वो क्या क्या करते हैं, एक डायरी में मेंटेन करते हैं, हाँ मुझे इतना पैसा इस चीज़ में देनी, खर्च करनी, इतनी पैसे यहाँ से आएगी। तो इन सभी का हिसाब जिस डायरी में मेंटेन होता है उस डायरी को कहते हैं हम लोग balance of payment. Balance of payment में थ्री कॉलम बनाया जाता है कि सामान की नीड के हिसाब से और उसकी क्वालिटी के हिसाब से हम उसे थ्री टाइप्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। फर्स्ट को कहते हैं बैलेंस ऑफ ट्रेड, सेकंड को कहते हैं balance of invisible and third one को कहते हैं balance on capital account. Balance of trade BOT, balance of invisible and balance on capital. तो देखो ये चीज़ जो मैंने यहाँ पे लिखा है किसी बुक में मैंने नहीं देखा है, बट ये जो ट्रिक जब आप जब भी अप्लाई करेंगे तो उसमें 99.99% ऑलमोस्ट 100 टाइम परसेंट आपको ये करेक्ट होगा कि जब भी आपको बैलेंस ऑफ ट्रेड और बैलेंस ऑफ इनविजिबल हो तो इसे समझना है कि ऐसी सामान का इंपोर्ट और एक्सपोर्ट जिसमें कि हम डे टू डे कंजम्पशन करते हैं। समझ में आ रहा है? मतलब क्या किया, ऐसे समझते हैं एक लाइन में कि मान लो ये आपने क्या किया, एक अपना जो है ये डायरी बनाया, ठीक है। इस डायरी में आपको थ्री कॉलम में सामान डालनी है कि आप दुनिया में क्या कितना बेच रहे हैं और क्या कितना ला रहे हैं। आपको हमेशा क्या करना है, जो चीज़ अब देखो इंडिया के रिस्पेक्ट में हम लोग अपना अकाउंट बना रहे हैं, यदि इंडिया में कोई चीज़ हम इंपोर्ट कर रहे हैं, इंपोर्ट कर रहे हैं मतलब हमें यहाँ से पैसा देना पड़ेगा, इंपोर्ट कर रहे हैं तो क्या हो रहा है, यहाँ से हमें डॉलर देना पड़ेगा, डॉलर देना है तो हमारे एक हमारे रिजर्व में डॉलर कम होगा, तो इसको अकाउंट में माइनस में चढ़ाते हैं। जो चीज़ पैसा हमारे घर से जाती है वो निगेटिव में होगी और जो पैसा वहाँ से आएगी उसको हम लोग पॉजिटिव में अपने डायरी में इस तरह से लिखते हैं। तो अब देखो मान लो हम क्या बता रहे हैं कि पहले तो balance of trade and balance of invisible, ये दोनों किस चीज़ के लिए होता है? तो ये जब आप डे टू डे कंजम्पशन करते हैं, डे टू डे के लिए, उसे कहते हैं balance of trade and balance of invisible. अब उसके बाद इन दोनों में क्या अंतर है? तो ट्रेड वाला बैलेंस ऑफ ट्रेड में मोस्टली क्या होता है, यहाँ पे आती है आपको गुड्स वाली सामान आती है, जिसे आप देख सकते हो, छू सकते हो, टच कर सकते हो। और बैलेंस ऑफ इनविजिबल में क्या आती है, ये मोस्टली सर्विसेज वाली आइटम आती है। जैसे मान लो क्या हुआ, आप एक सॉफ्टवेयर बाय कर रहे हो अमेरिका से, तो सॉफ्टवेयर को आप देख नहीं सकते हैं, उसे हम लोग कहते हैं balance of invisible. And balance of on capital account का मतलब ये जो थर्ड नंबर जो है बैलेंस ऑन कैपिटल अकाउंट, इसका मतलब होता है कोई ऐसा सामान आप बाय कर रहे हो या बेच रहे हो जो उस इंसान को ओकेजनली यूज पड़े, या उसकी इन्वेस्टमेंट एक बार होगी, डेली उसकी इन्वेस्टमेंट नहीं करनी होगी। अभी बिल्कुल अच्छे से एग्जाम्पल्स अब इस हम कॉलम में समझेंगे। मान लो आपने क्या किया, ऑयल इंपोर्ट कर रहे हैं, तो तेल जो हम लोग करते हैं, क्या तेल की कंजम्पशन मंथ में एक बार होती है? नहीं, डेली होती है। इसका मतलब है हम लोग मान लो अमेरिका से जो ऑयल ऑर्डर किए हैं वो फिफ्टी डॉलर का किए हैं, तो उसके लिए हमें पैसा देना पड़ेगा, तो ये अकाउंट में मेरा माइनस में जाएगा, किसमें जाएगा, ट्रेड वाले में जाएगा, चूँकि ये ऑयल क्या है, गुड्स है, तो ये मान लो फिफ्टी डॉलर हमने इसमें चढ़ा दिया। मान लो हमने एक सॉफ्टवेयर क्या किया, इन्फोसिस जो कि हमारे इंडिया का कंपनी है, उसने क्या किया, एक सॉफ्टवेयर बेच दिया न्यूजीलैंड को, तो वो मान लो कितने में बिका मेरा सॉफ्टवेयर, तो हंड्रेड डॉलर में मान लो। तो हम चूँकि बेचे हैं, इंडिया ने बेचा है, मतलब इंडिया को डॉलर मिलेगा, तो यहाँ पे क्या करना होगा, हमें प्लस हंड्रेड डॉलर हमने इसमें अपने सर्विसेज वाली, मतलब जो इनविजिबल वाली अकाउंट है, हमने इसमें डाल दिया हंड्रेड रुपीज़। और बैलेंस ऑन कैपिटल अकाउंट, मान लो एक डेयरी फैक्ट्री है जो कि अभी आइसक्रीम बनाएगी, तो आइसक्रीम बनाने के लिए उसने क्या किया, दो बड़ी बड़ी हैवी मशीनरी मशीनरी लगाई जो कि इंपोर्ट किया इसने ऑस्ट्रेलिया से। यदि ऑस्ट्रेलिया से ये इंपोर्ट हुआ है तो इसको पैसा देना होगा, तो इस अकाउंट में मान लो ये दो सौ डॉलर में खर्च आया, तो टू हंड्रेड डॉलर क्या करेंगे अपने अकाउंट में हम लोग इस तरीके से चढ़ा देंगे। इसी तरीके के से पूरी की पूरी बैलेंस ऑफ पेमेंट निकाली जाती है। और फाइनली जब कैलकुलेट किया जाएगा तो जो ट्रेड वाला और आइटम था, जो इनविजिबल वाला था, इसको हम लोग करंट अकाउंट बोल देते हैं और इसे बोल देते हैं कैपिटल अकाउंट। कैपिटल का मतलब ही होता है मोस्टली लार्ज इन्वेस्टमेंट, और करंट का मतलब क्या होता है, डे टू डे कंजम्पशन। बस एक लाइन आपको सब ध्यान में रखनी है मेरी बात को कि balance of trade and balance of invisible day to day consumption, ये किसी बुक में नहीं है, बट इसके बाद इतनी हेल्प होगी आप बिना देखे पहचान में पहचान सकते हैं। अब देखो जो इकोनॉमिक्स की ये <clears throat> वन सेकेंड, यहाँ पे ये मोनाल सर की नोट्स है जिसमें उन्होंने बहुत अच्छे से डायग्राम में समझाया है। देखो बीओपी अभी हमने बात किया, एक तो करंट अकाउंट होता है, another is capital account. Current account को हम लोग दो पार्ट्स में बांटते हैं, विजिबल एंड इनविजिबल। विजिबल का मतलब क्या हम लोग समझे अभी, इसमें मोस्टली क्या होता है, गुड्स, गुड्स मतलब सामान जिसे आप देख सकते हो। इनविजिबल में क्या आ गया, सर्विसेज हो गया, इनकम हो गया एंड ट्रांसफर हो गया। सर्विसेज जितनी भी सर्विसेज हो गया, मतलब आईटी हो गया, टीचिंग हो गया, टीचिंग भी सर्विसेज है, ये सभी आइटम इनविजिबल में आएगी। अब देखो एक जो प्रॉफिट होती है, प्रॉफिट क्या हुआ कि आपने कहीं पे इन्वेस्टमेंट किया, इसके लिए भी हमने तो प्रॉफिट, इंटरेस्ट, डिविडेंड और इसके जस्ट अपोजिट क्या हो जाएगा, ये जो हमारा इन्वेस्टमेंट है ये कैपिटल। इसे समझने के लिए देखो मैंने इसे ही पे लिखा है, इसको यहाँ से समझ में आ जाएगी। बहुत ध्यान से समझनी है, बहुत मतलब अच्छे से क्या चीज़ है। मतलब आपको हमने क्या क्या कहा कि जो भी लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए होगा उसे हम लोग समझेंगे, कौन सी लिस्ट में रखेंगे, बैलेंस ऑन कैपिटल अकाउंट। मान लो एक टर्म है एफडीआई, आपने सुना होगा एफडीआई, यदि नहीं पता है एफडीआई, एफडीआई का सिंपल मतलब होता है कि कोई भी नॉन सिटीजन, मतलब यदि मान लो हम इंडियन हैं, ठीक है, यदि हम लोगों ने किसी दूसरे कंट्री में इन्वेस्ट किया मनी को, that is known as FDI. यदि दूसरा कंट्री वाला, कंट्री वाला हमारे यहाँ इन्वेस्ट करेगा तो वो भी एफडीआई कहलाएगा। तो ये एफडीआई क्या होता है? एफडीआई एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है जिसमें कि आप इन्वेस्ट करते हो उस कंपनी में तो ऑलमोस्ट कुछ समय के लिए। और एफडीआई डेली डेली नहीं करता है कोई आदमी, ऐसा थोड़ी है कि आज, आज हमने 100 करोड़ किया, कल भी 100 करोड़, परसों भी 100 करोड़, जितना पैसा उसे करना होगा almost month, 2 month, 3 month के लिए तो करेगा। दैट्स वाई हम एफडीआई के अमाउंट को क्या करते हैं, उसे रखते हैं हम लोग लॉन्ग ड्यूरेशन, यानी कि ओकेजनली वाले, तो मतलब हो गया बैलेंस ऑन कैपिटल अकाउंट में। सोचो एक वालमार्ट कंपनी है अमेरिका की, वो इन्वेस्ट करना चाहता है 16 बिलियन डॉलर एफडीआई किसमें, फ्लिपकार्ट में ये इन्वेस्ट करना चाहता है। किसमें करना चाहता है इन्वेस्ट? इन्वेस्ट करना चाहता है वो फ्लिपकार्ट में। तो फ्लिप तो अब मान लो इस अकाउंट को आप हो क्या चीज़, तो आपको ये बैलेंस ऑफ पेमेंट लिखना था, तो आप इसको क्या करोगे, एक्चुअली ये 16 बिलियन डॉलर कंट्री मतलब हमारे इंडिया में आएगा। जब अमेरिका इन्वेस्ट करेगा तो हम अपने क्या करेंगे, कैपिटल अकाउंट में इसको प्लस में चढ़ा देंगे, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, चूँकि वंस वाइल आती है ओकेजनली, ये हो गई।
अब मान लो विद इन अ ईयर क्या होता है कि इसके कम फ्लिपकार्ट को प्रॉफिट होती है, तो प्रॉफिट है तो अब चूँकि उसका भी पैसा है तो उसे वापस रिटर्न हमें कुछ मनी करनी होगी। तो मान लो उसमें से जो शेयर बनता है किसका, वॉलमार्ट का, जब वो सोलह कर, सोलह बिलियन डॉलर इन्वेस्ट किया था हमारे इंडिया में, तो उसे टू बिलियन डॉलर की प्रॉफिट होती है। तो ये टू बिलियन डॉलर क्या इंडिया में रहेगा? नहीं, ये वॉलमार्ट लेके अमेरिका चले जाएगा। तो चूँकि अब ये इंडिया से मनी जाएगा तो इसे हम लोग रखेंगे टू बिलियन डॉलर माइनस में कहाँ पे, करंट अकाउंट में। अब बोलोगे आप अजीब वाला बात है, इन्वेस्ट किया तो कैपिटल अमाउंट में, और जो जब वो पैसा लेके जा रहा है तो करंट अकाउंट में रखेंगे। जी हाँ, देखिए जो मनी इन्वेस्ट किया है क्या उसकी जो है, उसकी जो प्रॉफिट डायरेक्टली एक दिन में हो गया? नहीं, हर दिन कंपनी ने, फ्लिपकार्ट ने सामान बेचा, डेली कुछ ना कुछ प्रॉफिट हुआ हुआ हुआ, और जब वो टोटल कैलकुलेट हुआ तो जाके ये टू बिलियन डॉलर बना। दैट्स वाई हमने इसे करंट अकाउंट में रखा। आप बस एक कंसेप्ट डे टू डे, मतलब ये प्रॉफिट फ्लिपकार्ट को एक दिन में नहीं हुआ, फ्लिपकार्ट ने पूरी साल मेहनत की, कमाया, तो दैट्स वाई हम इसे करंट अकाउंट में रखेंगे। अब दूसरा एग्जाम्पल ऐसे समझिए, टाटा ने क्या किया, हमारा टाटा इंडियन कंपनी है, टाटा ने टेन बिलियन डॉलर जो है जगुआर कंपनी में इन्वेस्ट किया। जगुआर जो कि ब्रिटिश कंपनी है। तो चूँकि ये अब ये टाटा इन्वेस्ट कर रहा है कहाँ पे, जगुआर में, तो ये मनी क्या होगा, इंडिया से वह बाहर जाएगा, और ये एक बार में बाहर जा रहा है तो मतलब कैपिटल अकाउंट में टेन बिलियन डॉलर रख दिया। बट उसके बाद क्या होगा, अब जगुआर मान लो क्या, अब इसको क्या हुआ, जगुआर को प्रॉफिट हुआ, तो टाटा की शेयर के हिसाब से बनता है मान लो थ्री बिलियन डॉलर, बट ये थ्री बिलियन डॉलर क्या करेगा, ब्रिटेन अपने पास नहीं रखेगा, ये इसको देना है किसको, रतन टाटा जी को देना है, तो वो पैसे क्या हो जाएगा, फिर इंडिया आएगा, तो इंडिया आएगा तो थ्री बिलियन डॉलर। अब क्वेश्चन था कि हम इस थ्री बिलियन डॉलर को किस में रखें, करंट में या कैपिटल में। एक्चुअली प्रॉफिट डेली नहीं, डेली होता है प्रॉफिट, दैट्स वाई इसे हम लोग ऐड करके रखते हैं करंट अकाउंट में। होप सो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो ये बात कर रहे थे हम लोग यहाँ पे। तो जो प्रॉफिट होती है, आप कहीं पे भी प्रॉफिट कमाते हो, ये डेली का आपका होता है। इंटरेस्ट जो होता है, अब जैसे कि किसी को आपने क्या किया है, या तो लोन दिया है या किसी से लोन लिया है। इंडियन गवर्नमेंट ने मान लो अमेरिका से लोन लिया है, तो लोन जो लिया है वो एक बार में लोन आएगा, बस उस लोन की अमाउंट जो इंटरेस्ट हमें पे करनी होती है, ये इंटरेस्ट हमें क्या करना होगा, डेली इंटरेस्ट पे करना होगा। तो ये जो लोन का इंटरेस्ट पेमेंट वाला अकाउंट होगा वो हम रखेंगे करंट अकाउंट में, और लोन की अमाउंट को रखेंगे हम लोग कैपिटल अकाउंट में। डिविडेंड किस पे मिलता है, जब आप कहीं इन्वेस्टमेंट करते हो, जो भी हम लोग कहानी देख रहे थे, तो डिविडेंड वाला भी कहानी यहाँ पे हो गई, इन्वेस्टमेंट इसमें हो गई। इन्वेस्टमेंट एक बार होती है, डिविडेंड हर दिन मिलता है।
ट्रांसफ़र, ट्रांसफ़र क्या होता है? एक वर्ड है रेमिटेंस। रेमिटेंस कैसे क्या होता है? बहुत सारे ऐसे इंडियन सिटीजन हैं जो कि दुबई में जॉब करते हैं, मान लो। तो दुबई में जब वो जॉब करते हैं, जॉब का करने के बाद जो अपनी सैलरी होती है अपने फादर को, अपने पेरेंट्स को वो सेंड करते हैं। तो जो मनी इंडिया आती है उस मनी को हम लोग कहते हैं रेमिटेंस कहते हैं। डोनेशन हो सकता है कोई, जैसे एनजीओ है, एनजीओ कहिए या फिर मान लीजिए बिल गेट्स है। बिल गेट्स का एक फाउंडेशन चलता है, मेलिंगा मेलिंडा गेट फाउंडेशन, जो कि इंडिया में सैनिटेशन के लिए गर्ल, गर्ल के लिए जो शौचालय बनती है उसके लिए वो काफ़ी इन्वेस्टमेंट करते रहते हैं। तो वो एक तरह का जो डोनेशंस आता है वो डोनेशन भी हम लोग क्या करते हैं, वो इनविजिबल में रखते हैं। और जो गिफ्ट्स होती है, कोई किसी ने हमें गिफ्ट दिया तो वो चीज़ क्या होता है, वो भी हम इसे इनविजिबल में रखते हैं। और कैपिटल अकाउंट जो कि वंस इन वाइल ओकेजनली कभी-कभी आती है, तो एक होती है इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट एफडीआई में आती है, एफपीआई में आती है। एफडीआई एंड एफपीआई में एक बात का ही डिफरेंस है, एफडीआई होता है लॉन्ग टर्म के लिए और एफपीआई होता है शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट। लोन होता है, लोन हम क्या करते हैं, या तो किसी फॉरेन कंट्री से लोन लेते हैं या फॉरेन कंट्री को लोन देते हैं। जैसे इंडिया कभी-कभी श्रीलंका को लोन देता है, यूएसए से लोन लेता है, इस तरीके का सिस्टम चलता है। तो जो भी लेना और देना है दोनों तो डायरी में चढ़ाना होगा। जब हम लोन लेंगे तो वो इंडिया में मनी आएगा तो प्लस डॉलर में दिखाएंगे, जब वो लोन का अमाउंट जाएगा तो वो माइनस में दिखाएंगे। उसके बाद बैंकिंग सेक्टर में भी जैसे कि कोई कोई बैंकिंग है वो भी क्या करता है, फॉरेन बैंक से वो क्या करता है, मनी लेता है, तो उसकी भी अकाउंट को हम लोग कहाँ रखेंगे, कैपिटल अकाउंट में रखेंगे। होप सो अब आपको बैलेंस ऑफ पेमेंट समझ में आया होगा। अभी की न्यूज़ क्या है pt 365 में कि इंडिया जो है ना करंट अकाउंट डेफिसिट में चल रहा है, है ना, यही चीज़ लिखा हुआ था, करंट अकाउंट डेफिसिट है। करंट अकाउंट डेफिसिट किसी भी कंट्री के लिए जो है ना बहुत ही खतरनाक होता है। उसके लिए मतलब वो Economy में करंट अकाउंट डेफिसिट नहीं होनी चाहिए। क्यों, उससे क्या प्रॉब्लम होता है? देखो आप यदि क्या होता है ना डील, मतलब करंट अकाउंट का मतलब क्या समझा कि डे टू डे expenditure, मतलब डेली के कंजम्पशन के लिए आपको यदि एक्स, यदि ये डेफिसिट में जा रहा है, इसका मतलब क्या है, इन सारी सामान का जो है इंपोर्ट हम लोग क्या कर रहे हैं, इंपोर्ट बहुत ज़्यादा कर रहे हैं और एक्सपोर्ट कम कर रहे हैं। तो ये एक बर्डन होता है किसी भी Economy के लिए जब उसकी करंट अकाउंट डेफिसिट काफ़ी ज़्यादा होती है। तो इंडिया के केस में जो करंट अकाउंट डेफिसिट अभी तक के हिस्ट्री में रहा है, एक दो ईयर को एक्सेप्शनली छोड़ दिया जाए तो मेनली हम लोगों को होता है करंट अकाउंट डेफिसिट ये गुड्स वाले आइटम के लिए।
सर्विसेज में हम लोग काफ़ी अच्छा काम करते हैं। सर्विसेज में इंडिया को जो है क्या प्लस में ही रहता है। इंडिया अच्छा खासा सर्विसेज को एक्सपोर्ट दुनिया को बेचता है और पैसा कमाता है। बट हमें नुकसान कौन दे देता है? तो हमें जो नुकसान मिलती है वो गुड्स के कारण। और इस गुड्स में जैसे कि सबसे जो अधिक पैसा हमें जाता है वो तो एक तो ऑयल हो ही गया, प्लस सेकेंड नंबर पे गोल्ड भी बहुत ज़्यादा है जो कि हम लोग काफ़ी कंज्यूम करता है इंडिया। इंडिया में सारे ओकेज़न पे जितने भी वेडिंग्स वगैरह होती है उसमें गोल्ड ज़रूरत होती है। तो दैट्स वाई इन सब चीज़ों के कारण से जो है ना इंडिया की जो ये आइटम है वो डेफिसिट में चले जाती है। हम उतना बेच नहीं पाते हैं दुनिया में और इम्पोर्ट बहुत ज़्यादा कर लेते हैं, जो कि माथे का दर्द बना रहता है किसका, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। बिकॉज जब हम जितना ज़्यादा ये इम्पोर्ट करेंगे हमें उतना ज़्यादा ही डॉलर अपने पास रखना होगा इसे पे करने के लिए। और डॉलर रखना मतलब क्या होता है क्या कि डॉलर आप रख रहे हो तो उसकी वजह से क्या है कि डॉलर की डिमांड काफ़ी बढ़ रही है मार्केट में। तो जब डॉलर की डिमांड बढ़ेगी तो ऑटोमेटिकली रूपी की डिमांड कम हो जाएगी, और जिसकी वजह से अभी के केस में भी आप सुन रहे थे रूपी काफ़ी पिछड़ते चले जा रहा है। जो वन डॉलर बराबर सेवेंटी के रुपीज़ के आसपास होता था, means one dollar is equals to seventy कभी होता था, आज one dollar is equals to eighty, eighty four इस रेंज में चले गया है, और जो कि काफ़ी Economy को नुकसान पहुंचाती है। अब आपको इस आर्टिकल में हर कुछ समझ में आ जाएगा, ऐसा एक भी पॉइंट नहीं है जो नहीं समझ में आएगा। बैलेंस ऑफ पेमेंट की बात कर रहा था, करंट अकाउंट कैपिटल अकाउंट देख लिया, करंट को विजिबल इनविजिबल भी देख लिया, जिसमें कि विजिबल में देखो जो बात किया crude oil, car, mobile, computer, gold etcetera. Invisible में सर्विसेज हो गया, इनकम हो गया, ट्रांसफर हो गया, ये सभी चीज़ हमने डायग्राम में देख लिया। और ये ध्यान में बस, बस इतना ही बात रखनी है, करंट अकाउंट मतलब समझना है डे टू डे, बस डे टू डे से आपका सारा काम क्लियर हो जाएगा इसमें। उसके बाद करंट अकाउंट डेफिसिट देखो, यदि ये जीरो लाइन है, ये जीडीपी ये मान लो जीरो पर पे दिखा रहा है, तो current account deficit most of the time from independence ही जो है हम लोग क्या रहा है, ये निगेटिव में ही रहा है। देख रहे हैं, मतलब जीरो से नीचे मतलब ये हमेशा निगेटिव में रहता है। मतलब निगेटिव का मतलब क्या है कि हम ढेर सारा इम्पोर्ट कर रहे हैं। Key facts about India's current account deficit में क्या क्या कहता है कि trade deficit in merchandise, merchandise goods, मतलब जो भी गुड्स में हम लोग कर रहे हैं वहाँ पे देखो कितनी की हमें 192 यूएस डॉलर बिलियन, मतलब 192 बिलियन यूएस डॉलर की जो है हमें डेफिसिट हो रही है, मतलब हर साल नुकसान हो रही है इतना, इतना हम लोग इत, इतनी अमाउंट जो है ना एक्स्ट्रा हम लोग बाय कर रहे हैं अपने एक्सपोर्ट के अकॉर्डिंगली।
नेक्स्ट कहता है कि, और यही मेन रीज़न है behind India's current account deficit. India has trade surplus, हमने बात किया था ना कि हमारी सर्विस सेक्टर काफ़ी अच्छी है, हमारी जो है सर्विस सेक्टर, सर्विस में हम लोग काफ़ी इसमें सरप्लस रहता है हमेशा, ये प्लस प्लस हमें शो करता है बिकॉज हम ढेर सारा सर्विसेज, और इसमें से खास करके हमारा जो इन्फोसिस है वो काफ़ी इसमें योगदान, टीसीएस है, ये सब काफ़ी अच्छा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो हम सर्विसेज में सरप्लस हैं, कितना रहा 105 बिलियन यूएस डॉलर की हमें इसमें प्लस रही, इसमें माइनस में रहा 192 बिलियन यूएस डॉलर। इंडिया कहता है क्या, ये चीज़ कई बार एग्जाम में पूछा है कि दुनिया का लार्जेस्ट रेसिपिएंट ऑफ रेमिटेंस, मतलब आपको पता है जैसे कि बहुत सारे इंडियंस विदेशों में रहते हैं, बहुत सारे इंडियंस, मतलब ऐसा कहता है हर fifth person in the world belongs to India. तो वो लोग जितने भी अर्न करते हैं अपनी फैमिली को पैसे भेजते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है जब पैसे आएगी तो क्या होगा कि दुनिया में सबसे अधिक रेमिटेंस जो है किसे मिलेगा, इंडिया को मिलेगा। कहता है in last few years few isolated quarters of current account surplus. हुआ था क्या, कोविड के समय में हमने दुनिया में चूँकि सब जगह जब सप्लाई चेन डिसरप्चर हो गया था तो इंडिया फ्यू इकॉनमीज़ में था जो कि फिर भी एक्सपोर्ट इंडिया की बढ़ रही थी, जिसकी वजह से क्या हुआ था ना, इंडिया का पहली बार हिस्ट्री में क्या हुआ कि करंट अकाउंट सरप्लस हुआ था। बात किया ही था अभी हमने कि करंट अकाउंट सरप्लस हुआ था उस समय। करंट अकाउंट डेफिसिट के क्या क्या रीज़न मतलब काउज हो सकते हैं, इफेक्ट हो सकते हैं, रीज़न क्या है। सबसे पहले देखो आप reason for current account deficit, अभी जस्ट हमने बात किया, जब आप क्या होगा ढेर सारा सामान इंपोर्ट करोगे, खरीदोगे, increase in domestic demand, consumer spending, बहुत सारा सोना चांदी तेल खरीदेंगे दुनिया से, तो हमारा क्या होगा, करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ेगा। जब हम एनर्जी की इंपोर्ट करेंगे, इंडिया की सबसे बड़ी डिमांड एनर्जी ही है, हमें completely almost seventy percent of our demand हमें डिपेंडेंट रहना होता, होता है दुनिया पे, तो एनर्जी डेफिसिट कंट्री हम लोग हैं। Rise in global commodity price, दुनिया में क्या हुआ अभी कोरोना के बाद या मतलब उसके बाद जो है रसिया यूक्रेन वार, इन सब ने क्या किया ना कि हर कमोडिटी की प्राइस बढ़ा दी। जब प्राइस बढ़ेगी इसका मतलब ढेर सारा डॉलर पे करना होगा, तो मतलब क्या होगा, फिर से करंट अकाउंट डेफिसिट होगा। अनकम्पिटिटिव एक्सपोर्ट, अनकम्पिटिटिव एक्सपोर्ट कैसे हुआ, हमने क्या किया, India most of the times ने इसने अपने इंडस्ट्री सेक्टर पे कभी उस तरीके से ध्यान नहीं दिया जैसे कि दुनिया ने दिया था, जैसे यूएस ने किया, जैसे चाइना ने किया। उसने कंप्लीट एक डिकेड, टू डिकेड, मतलब दस दस बीस बीस साल की ऐसी प्लानिंग बनाई, कंप्लीटली फोकस किया इंडस्ट्री पे। But India directly agricultural economy था आज़ादी के समय, नाइनटीन एटीज़ तक ऑलमोस्ट एग्रीकल्चर पे चला और जब 1991 में एलपीजी रिफॉर्म हुआ, डायरेक्टली शिफ्ट हो गया सर्विसेज सेक्टर पे। हमारा इंडस्ट्री लैग बिहाइंड कर गया, जिसकी वजह से हम उस लेवल की सामान और उस, आ, उस प्राइस में नहीं बना पाते हैं जिस प्राइस में दुनिया बनाती है। आप अक्सर देखते हो, हम सभी में ऐसा नहीं होता है कि हम सभी नहीं चाहते हैं कि we want to buy Indian goods, but क्या होता है जब हम मार्केट जाते हैं तो देखते हैं क्या इंडियन सामान में और चाइनीज सामान में कई मतलब उप, मतलब इतनी प्राइस की अंतर होती है कि लास्टली भी हम लोग क्या करते हैं, मजबूरी में जाके चाइना वाला ही सामान खरीद लेते हैं, बिकॉज इंडिया की जो गुड्स बनती है ना वो काफ़ी कॉस्टली हो जाती है। उसके बाद ये तो ये चार पॉइंट थी जिसकी वजह से करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ रही है। Threats from current account deficit, यदि थ्रेट मतलब करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ता है तो क्या इम्पैक्ट पड़ेगा Economy पे, तो कहता है payment imbalances leading to BOP crisis. अक्सर आप दुनिया की बहुत सारी कंट्री के न्यूज़ सुनते हैं कि वहाँ पे बीओपी क्राइसिस हुआ, गवर्नमेंट में पूरा हाहाकार मच गया, जनता सड़क पे आ गई। तो बीओपी क्राइसिस मतलब क्या, एक ऐसा समय होता है जब कंट्री के जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व होती है उसमें डॉलर बिल्कुल ख़त्म होने लगे चले जाता है। अब जब डॉलर नहीं बचा तो क्या होगा, उसकी कंप्लीट Economy डिसरप्चर में चली जाएगी, वो कुछ खरीद ही नहीं सकता है। और दुनिया में ऐसा कोई कंट्री अभी अभी के समय में नहीं है जिसे कि बाहर की कंट्री से कुछ नहीं खरीदना है, हर कुछ वो अपने देश में डेवलप नहीं कर सकता है। अब जब जो अभी रिसेंट में केस हुआ कहाँ पे, श्रीलंका का आप न्यूज़ देखे होंगे, सिंकिया श्रीलंका ब्लैकआउट हो गया, उसके पास कुछ भी अमाउंट नहीं था कि वो कुछ मतलब बीओपी क्राइसिस कम्प्लीटली आ गया। तो इंडिया को भी एक समय ऐसा था कि इंडिया को भी बीओपी क्राइसिस साम झेलना पड़ा था नाइन्टीज़ के पीरियड में। तब जाके जो है मनमोहन सिंह जी की सरकार में उन्होंने एलपीजी रिफॉर्म लाया और एलपीजी रिफॉर्म मतलब Economy को लिबरलाइज, प्राइवेटाइज, ग्लोबलाइज किया और जिसकी वजह से हमारी जो स्थिति तब से सुधरी और अभी हम लोग बहुत अच्छी स्थिति पे हैं। बट हमारी करंट अकाउंट डेफिसिट यदि हमेशा चलते रहे तो हम इस स्थिति पे पहुंच जाएंगे। उसके बाद कहता है क्या, इन्फ्लेशनरी कंसर्न, कि यदि करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ती है तो उसका क्या होगा, इन्फ्लेशन देखने को मिलेगा। इन्फ्लेशन मतलब जनरल राइज इन प्राइस देखने को मिलेगा अपने Economy में। सही बात है कि आप देखो कि डिमांड एंड सप्लाई की रूल है। अब डॉल चूँकि जब करंट अकाउंट डेफिसिट हो रहा है, ढेर सारा डॉलर हमारे कंट्री से क्या हो रहा है, जा रहा है, तो मतलब क्या होगा, जब डॉलर जा रहा है मतलब डॉलर की डिमांड जो है बढ़ रही है, तो जब डॉलर की डिमांड बढ़ेगी रूपी की डिमांड कमज़ोर हो जाएगी, और जब रूपी कमज़ोर होगा तो वो लीड्स टू इन्फ्लेशन करेगा। बाकी और भी क्या इन्फ्लेशन के बारे में डिटेल से हम लोग चर्चा करेंगे जब हम वहाँ उस टॉपिक पे पहुँचेंगे तो इन्फ्लेशन पे बात करेंगे।
Fluctuation in exchange rate, exchange rate dollar और रुपी के बीच में जो है हमेशा इम्बैलेंस होगा, और जब हमेशा आपका इम्बैलेंस होगा तो जो आपका जो फॉरेन इन्वेस्टर है वो आप पे ट्रस्ट आपके कंट्री पे नहीं करेगा। उसे लगेगा अरे डेली वहाँ तो रेट अप डाउन होता है, छोड़ो उस कंट्री में जाके इन्वेस्ट नहीं करना, चलो कोई और कंट्री में इन्वेस्ट करते हैं। तो ये सभी प्रॉब्लम्स होती है जब करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ती है तो। और क्या एक्शन हम ले सकते हैं इसको इम्प्रूव करने के लिए, तो कहता है क्या आप अपना डोमेस्टिक प्रोडक्शन को इंक्रीज करने का कोशिश कीजिए, ढेर सारी फैक्ट्री लगाइए और ढेर सारा प्रोडक्शन कीजिए, प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव दीजिए, पीपल को मोटिवेट कीजिए डोमेस्टिक, अम, इन प्रोडक्शन के लिए। कर्बिंग नॉन एसेंशियल इंपोर्ट, जो चीज़ की ज़रूरत नहीं है जैसे सोना चांदी है उस पर आप कर्व लगा दीजिए कि ये इतने पार्टिकुलर, अ, लिमिट से ज़्यादा आपको मतलब या तो नहीं बाय करना है ना ही इंपोर्ट करना है। गेन इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस, ऐसी ऐसी पॉलिसी लाए, अपने सिक्योरिटी लेवल को इतना अच्छा बनाए कि इन्वेस्टर्स जो है उसे ट्रस्ट हो हमारे कंट्री पे और वो आके इंडिया में इन्वेस्ट करे। उसके बाद कहता है adopt a fiscal consolidation path, मतलब Economy को एक कंसोलिडेटेड वे में जारी रखने का हम प्रयास करें। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल में जिसमें हम लोग बात करते हैं स्ट्रेंथनिंग स्टेट फाइनेंसेस। और ये न्यूज़ अभी क्यों आया, तो हालांकि इंडिया में भी क्या है एक पॉलिटिकल डिबेट चलते रहता है जिसको हम लोग कहते हैं फ्रीबीज। अक्सर आप देखते हैं जब भी इलेक्शन टाइम आता है हर गवर्नमेंट कोशिश प्रयास करती है क्या जीतने के लिए एक ऐसा वादा करना जो कि अनरियलिस्टिक हो, जो Economy पे बर्डन साबित हो जाए। जैसे स्टेट कंप्लीटली, जैसे पंजाब स्टेट था उसने डायरेक्टली डिक्लेयर किया कि हम जो है क्या करेंगे जीतने के बाद फ्री इलेक्ट्रिसिटी देंगे। तो इलेक्ट्रिसिटी आपको लग रहा है कि आज के समय में क्या कंप्लीट फ्री इलेक्ट्रिसिटी होनी चाहिए? हाँ, कुछ पीपल के लिए होनी चाहिए जिस पीपल को नीड है, बट ओवरऑल यदि हम हर पीपल को फ्री इलेक्ट्रिसिटी दे तो ये क्या होगा, Economy पे बर्डन पड़ेगा और जो कि देश की ग्रोथ में वो डिसरप्चर का काम करेगा, उसे ग्रोथ को हिंड्रेंस प्रोवाइड करेगा। तो इसी पे सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक कंसर्न रेज किया जिसने बताया ये जो डेब्ट बर्डन है and deterioration of physical situation, जो फिजिकल सिचुएशन को आप ख़राब कर रहे हैं in some state due to excessive doling out of freebies, ये फ्रीबीज के कारण क्या हो रहा है, डेटोरिएट कर रहा है फिजिकल सिचुएशन, मतलब मनी के सिचुएशन को। स्टेट, अब हम बात करते हैं कि स्टेट की फाइनेंसेस कहाँ से होती है। तो देखो कैसे सिस्टम चलता है, कहता है स्टेट फाइनेंसेस इंक्लूड, क्या-क्या चीज़ स्टेट के फाइनेंस में आती है। आइदर आप यहाँ से इसे पढ़ सकते हो या इसने क्या किया है एक डायग्राम बना के भी दिया है। स्टेट की रिसोर्स रिवेन्यू कैसे कैसे आती है, एक तो टैक्स रिवेन्यू, टैक्स से आती है। टैक्स से कैसे, एक टैक्स जो स्टेट की अपनी है, टैक्स स्टेट की ओन, मतलब उसकी सोल राइट है, क्राइटेरिया है टैक्स कलेक्ट करने के, कितना करेगा कितना नहीं करेगा। जैसे taxes on income, taxes on property, capital transaction. Capital transaction मतलब क्या, कोई ज़मीन मान लो बिक रहा है, उसकी सेल हो रही है, परचेज हो रही है, तो उस पर जो टैक्स लगाएगी स्टेट की सोल राइट्स है। उसके बाद taxes on commodities and services पे, ये स्टेट की ओन टैक्स रेवेन्यू है। उसके बाद होता है टैक्स डिवॉल्यूशन फ्रॉम सेंटर। ये टैक्स डिवॉल्यूशन फ्रॉम सेंटर का मतलब क्या हो गया कि अभी हम लोग बात करते हैं, हमें एक आर्टिकल इसमें डिस्कस करनी है, उसमें हम इसे समझाते हैं। सेकेंड होता है नॉन टैक्स रिवेन्यू। क्या होता है नॉन टैक्स रेवेन्यू? क्या हुआ कि देखो, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो या स्टेट गवर्नमेंट हो, इसके ट्रेजरी में पैसा जो आएगा ना वो दो जगह से आएगा। एक तो टैक्स वाला अमाउंट, हम सभी जानते हैं कि कोई भी सरकार टैक्स पे चलती है। सेकंड होती है नॉन टैक्स अमाउंट। कहाँ से होती है नॉन टैक्स अमाउंट? जैसे मान लो पीएसयू है। अब ये पीएसयू मतलब पब्लिक से, पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस या अंडरटेकिंग्स, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, उसकी जो प्रॉफिट होगी वो प्रॉफिट गवर्नमेंट को जाएगी, है ना। जैसे ओएनजीसी है, ओएनजीसी की बेनिफिट किसको जाएगी? ओएनजीसी की बेनिफिट सेंट्रल गवर्नमेंट को जाएगी। उसी तरह हर स्टेट का भी अपना कुछ कुछ कंपनी होता है, वो कंपनी की जो अमाउंट है वो अमाउंट स्टेट के पास जाएगा। तो ये हो गई आपको नॉन टैक्स अमाउंट। और जो सेकेंड और थर्ड वन क्या है, ग्रांट फ्रॉम यूनियन गवर्नमेंट। तो टैक्स डिवॉल्यूशन मतलब सिंपल सी बात है, जो टैक्स सेंटर कलेक्ट करता है ना, उसका एक हिस्सा स्टेट को जाएगा और एक हिस्सा क्या जाएगा, सेंटर अपने पास रखेगा। तो ये हो गया ये पार्ट। बट इतने से अमाउंट से जो है ना सेंट स्टेट का काम नहीं चलता है। हमेशा इंडिया में जब से इंडिपेंडेंट हुआ, स्टेट को बस यही प्रॉब्लम है कि उसकी जितनी खर्च है उतना वो अर्निंग कर नहीं पाता है टैक्स से। तो जिसकी वजह से ये यूनियन गवर्नमेंट ने वो उसे ग्रांट प्रोवाइड करते हैं। ग्रांट मतलब वो यूनिलेटरल साइड से, जैसे कि मान लो आपके अ, अंकल ने आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ दे दिया या हंड्रेड रुपीज़ दे दिया, जाओ इसका जो है कि तुम पढ़ाई पेन खरीद लेना, ये एक तरह का ग्रांट है, वो पैसे आप फिर उसे वापस नहीं करते हो। लोन जो होता है, लोन जिस जो भी अमाउंट आपको मिला है, अपने फ्रेंड ने हंड्रेड रुपीज़ दिया, तो फिर आपको क्या करना होगा, हंड्रेड रुपीज़ बैक करना होगा। बट ग्रांट यूनिलेटरल होता है जिसमें कि आपको दोबारा उसे नहीं देना होता है। तो ये तीन सोर्सेज से स्टेट के ट्रेजरी में पैसे आती है।
कहता है स्टेट फाइनेंस, ये चीज़ हमने देख लिया। कॉन्स्टिट्यूशन में इसकी क्या है, कहता है क्या post devolution revenue deficit from union government to state under article 275। क्या है 275 में? As per 275 ministry of finance, जैसे निर्मला सीतारमन जी रिलीज करी मंथ करती है मंथली इंस्टॉलमेंट, हर मंथ में उसे एक इंस्टॉलमेंट मनी दिया जाएगा of post devolution revenue deficit grant. क्या बात कर रहे हैं क्या? मान लो ये कोई स्टेट हम ले लेते हैं, as for example Punjab government ले लेते हैं, या कोई भी छोड़ो, एक्स एक्स स्टेट ले लेते हैं। एक्स स्टेट ने अपना फिर क्या हो गया कि वो एक डायरी बनाया, उस डायरी में दिखाया एक मंथ के अंदर में उसको कितनी अमाउंट क्या हो रही क्या कि जैसे उसको हंड्रेड रुपीज़ सपोज कर लेते हैं, हंड्रेड रुपीज़ उस, उसको जो है क्या फाइनेंसेस हुआ, टैक्स से उसने अर्न किया, ठीक है, बट उसको जो खर्च है पूरी एडमिनिस्ट्रेशन को रन करने के लिए वो वन ट्वेंटी रुपीज़ की है। तो जो बीस रुपये हो गया इसे बोलेंगे रिवेन्यू डेफिसिट। क्या हो गया ये? Revenue deficit. और इस डेफिसिट को फिल करने के लिए अब स्टेट कहाँ से पैसा लाएगा, उसके पास तो है नहीं, तो ये बीस रुपये क्या करेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है इस पैसे को देगा। यही हुआ पोस्ट डिवोल्यूशन, आफ्टर कैलकुलेशन के बाद जो है ये एक तरह का पोस्ट डिवोल्यूशन रेवेन्यू ग्रांट जो कि आर्टिकल 275 कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन्ड है, ये सेंटर को उसे देनी है। और ये किस कैसे होगा, तो इसके लिए रिकमेंड करता है फाइनेंस कमीशन कि किसे कितनी अमाउंट देनी है, रिकमेंडेड बाय फाइनेंस मिनिस्टर। तो <clears throat> एक तो ये ग्रांट, एक होता है डिस्क्रिशनरी ग्रांट जो कि आर्टिकल 282 में मेंशन्ड है। डिस्क्रिशनरी ग्रांट, सेंट्रल गवर्नमेंट का मन है किसी एक स्टेट को कितना पैसा दे दे, उसमें कोई क्वेश्चनिंग नहीं है। उसका मन है यदि किसी स्टेट को ग्रांट देने का, वो उसके डिस्क्रिप्शन पे डिपेंड कर रहा है कि मान लो उसने जो है क्या यूपी गवर्नमेंट को दे दिया तो अपने मन से वो दे सकते हैं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर उसके बाद कहता है क्या net divisible pool. Net divisible pool क्या होता है कि हर फाइनेंस कमीशन एक बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी है, इकोनॉमिक्स में आपको उसे पढ़नी है। फाइनेंस कमीशन ही ये तय करता है कि स्टेट और सेंटर के बीच में कितना पैसा जो है डिस्ट्रीब्यूट होगा टैक्स का। यदि हंड्रेड रुपीज़ है तो इसमें से कितनी रुपीज़ यूनियन रखेगा, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट रखेगा, और कितनी अमाउंट जो है स्टेट गवर्नमेंट को जाएगा। स्टेट गवर्नमेंट को जो भी मनी जाता है उसमें भी एक सीलिंग बनी होती है, एक्स वाई जेड को इतना अमाउंट जाएगा, अल्फ़ा बीटा गामा स्टेट को मतलब दिस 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 गवर्नमेंट को इतना पैसा जाएगा। उसकी भी क्राइटेरिया है, पॉपुलेशन है। इस पे एक डिटेल वीडियो 10-15 मिनट की वीडियो बना देंगे, आप उसे बाद में देख लेना। फिलहाल बस इतना समझना है कि फाइनेंस कमीशन रिकमेंड करता है, जिसमें कि वो बताता है कि कितनी पैसे किसके पास जाएगी, जिसे कहते हैं हम लोग नेट डिविजिबल पूल।
अब कहता है क्या कि चूँकि हमने अभी जस्ट डिस्कस किया था, स्टेट जो इंडिया की है उसे हमेशा पैसे की प्रॉब्लम लगी रही, तो क्या-क्या इनिशिएटिव लिया गया है सपोर्ट करने के लिए स्टेट की फाइनेंस को। तो स्टेट की फाइनेंस को सपोर्ट करने के लिए या फ्रीबीज को कंट्रोल करने के लिए अभी रिसेंटली में जो, जो कुछ प्लानिंग्स आई है उसे देखते हैं। कहता है क्या, reduce borrowing limit for states from 5% of gross domestic GSDP during COVID nineteen to 3.5% of इतना इतना। देखो पहले कहता था क्या कि मान लो किसी स्टेट की जीडीपी हंड्रेड रुपीज़ है, तो वो इस हंड्रेड रुपीज़ का ओनली फाइव परसेंट क्या करता था, मतलब वो, बोरोइंग लिमिट, वो किसी से बोरो कर सकता था। हंड्रेड का फाइव रुपीज़ कितना, फाइव परसेंट फाइव रुपीज़ हो गया, मतलब ये फाइव रुपीज़ ही किसी से वो कर्ज ले सकता था। लेकिन अब बोला नहीं, इतना भी तुम्हें नहीं लेना है, ओनली कितना लेना है, थ्री पॉइंट फाइव परसेंट, मतलब थ्री पॉइंट फाइव रुपीज़ ही तुम क्या कर सकते हो, बोरो कर सकते हो। ठीक है, एक पॉइंट ये हो गया। उसके बाद बोला lowering of ways and means of advances, इसका मतलब क्या, limit for states and union territory by कि आरबीआई, आरबीआई ने कहा कि तुम्हें अपनी जो है ways and means of advances को क्या करनी है, लो करनी है। नेक्स्ट फिर है क्या, वेज एंड मीन्स एडवांसेस का मतलब क्या होता है, advances given by RBI to match receipt and expenditure, कि आरबीआई स्टेट को कुछ मनी देती है। अब रिसिप्ट एंड expenditure उसी तरीके से जैसे कि अभी आपने देखा कि पोस्ट डिवॉल्यूशन किसके द्वारा हो रहा था, ये कर रहे थे पोस्ट डिवॉल्यूशन सेंट्रल गवर्नमेंट, जो भी मिसमैच हो रहा था। उसके बाद रिसिप्ट और expenditure में क्या होता है, रिसिप्ट एक इकोनॉमिक टर्म है, मतलब कितनी पैसे जो है रिसिप्ट मतलब जो है क्या आपके पास गवर्नमेंट के पास आ रही है और कितनी पैसे वो खर्च कर रही है। इसमें यदि मिसमैच होता है तो आरबीआई उसको हेल्प करता है, वो पैसे उसे प्रोवाइड करता है। तो वही कर रहा है क्या कि इस पैसे को भी क्या हुआ है, कम किया गया है कि आरबीआई पूरी की पूरी अब मान लो क्या स्टेट अपने मन मर्जी से क्या कर रहा है, जैसा वैसा प्लानिंग ला रहा है, फ्री में सब कुछ बांट रहा है, तो उसको मैच करने के लिए आरबीआई थोड़ी हमेशा उसको स्टिमुलस पैसा देते रहेगा, तो इसको भी क्या किया गया है, लोअर किया गया है। समझ में आ रहा होगा। कहता है maximum number of overdraft facility को भी जो है वो क्या किया गया, थर्टी सिक्स डेज़ के लिए कर दिया गया। पहले था क्या, फिफ्टी डेज़ के लिए। ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी क्या होता है, कभी-कभी आपके बैंक आपको ये फैसिलिटी प्रोवाइड करवाता है। मान लो आपके अकाउंट में जीरो रुपीज़ बैलेंस है, बट स्टिल कोई कोई बैंक आपको बोलेगा आप दस हज़ार रुपया तक क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, विड्रॉ कर सकते हैं, तो इसे कहते हैं ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। बट ये अमाउंट को आपको पार्टिकुलर पचास दिन साठ दिन के अंदर में जमा करनी है। पहले ये स्टेट के लिए था कि वो ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी के अंतर्गत में फिफ्टी डेज़ तक के लिए वो ले सकता था लोन।
लेकिन अब इस बोला कि नहीं, अब सिर्फ तुमको छत्तीस दिन के लिए लेना है कि और इसके बाद क्या करो, पैसा को तुम जमा करो। तो ये भी एक तरह से कंट्रोल हो रहा है उस पर। फिर कह रहा है क्या, scheme for special assistance to state for capital investment. ये एक पॉजिटिव स्कीम था जिसमें कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया था 2022 में से 23 के लिए, जिसमें बताया था क्या 50 ईयर के लिए, 50 साल के लिए इंटरेस्ट फ्री लोन दिया जाएगा for capital investment. Capital investment मान लो कोई एक स्टेट है, मान लो बिहार है, बिहार में क्या करना है, फैक्ट्री लगानी है, तो उसके लिए उसे यदि चाहिए कि कैपिटल मशीनरी वगैरह लानी है तो 50 ईयर के लिए interest free loan centre provide करेगा। तो ये एक स्टेट को पॉजिटिवली सपोर्ट करने के लिए था, बाकी ऊपर वाला चीज़ उस पर कंट्रोल करने के लिए था स्टेट फाइनेंस को। <clears throat> उसके बाद कहता है reform linked additional borrowing space to state government allowing additional borrowing of one percent of their GSDP to implement four critical reform. देखो सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक रूल लाया, बोला कि यदि आपको आ, चार एरिया में रिफॉर्म करनी है, पहला one nation one ration card के लिए आपको उसकी इंफ्रास्ट्रक्चर बनानी है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में रिफॉर्म करनी है, अर्बन लोकल बॉडी में रिफॉर्म लानी है, या पावर सेक्टर में रिफॉर्म लानी है, एनर्जी सेक्टर में रिफॉर्म लानी है। इन चार एरिया में यदि आप रिफॉर्म करते हैं तो आप जो है आपका जो भी जीएसडीपी है, जीएसडीपी मतलब स्टेट का जीडीपी, पूरी की पूरी इंडिया की जीडीपी जो एक साल में पूरी इंडिया के अंदर में जितनी भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोडक्शन हुई, अब स्टेट की जीडीपी मतलब एक स्टेट के अंदर पूरी एक साल में कितनी पैसे वो गुड्स एंड सर्विसेज प्रोडक्शन करती है, वो स्टेट जीडीपी का वन परसेंट, ओनली एक परसेंट जो है वो क्या कर सकता है, वो बोरो कर सकता है, अमाउंट किसी से ले सकता है इसके लिए। ठीक है, आपको इसे समझ में आया होगा। वेज एंड मीन्स एडवांसेस हमने ऊपर में डिस्कस कर लिया और इसमें आपको लगभग सब कुछ अभी समझ में आ जाएगा। Ways and ways and means advances की कहती दो तरह की होती है, एक तो स्पेशल होती है, एक नॉर्मल होती है। स्पेशल कब होता है, कहता है क्या, स्पेशल डब्ल्यू एम ए और special drawing facilities provided against collateral of government securities. ये आपको तभी मिलेगा जब आपके पास क्या है, कोलेट्रल है। कोलेट्रल क्या होता है, जस्ट लाइक क्या आपको सिक्योरिटी के लिए कुछ देना पड़ेगा। मान लो आप जाते हो बैंक, आप बोलते हो सर हमें जो है ना, हमें पाँच लाख पाँच लाख रुपया दे दो, मुझे ज़रूरत है। बोलेगा पाँच लाख रुपया, ठीक है तुमको पाँच लाख रुपया चाहिए, अपना जो है क्या कि घर की जो है क्या पेपर लेके आके गिरवी रख दो, या फिर क्या करो अपना सर्टिफिकेट जो एजुकेशन लोन ले रहे हैं तो वो आपको रखना रखना होगा। तो इन इस बेसिस पे जो है क्या कहता है क्या, तो कोलेट्रल देना होगा। जब आपकी ये लिमिट स्पेशल वाली ख़त्म हो जाती है, जब एग्जॉस्टेड हो जाती है, तब आपको एक नॉर्मल डब्ल्यू एम ए मिलता है। दोनों में अंतर बस इतना है कि जब आपको एस एस डी एफ पे मिलेगा ना, तो ये क्या होगा, one percent point less than repo rate. Repo rate जितनी भी होगी उससे वन परसेंट कम रेट में मिल जाएगा, और नॉर्मल मिलेगा आपको रेपो रेट पे, तो आपको अधिक इंटरेस्ट पे करना होगा, बस इतना ही अंतर है।
थर्ड आर्टिकल है इसके बाद state fiscal responsibility and budget management F R B M, state fiscal responsibility and budget management. ये आर्टिकल कुछ आपको दिखता होगा, the fiscal responsibility and budget management F R B M act 2003। F R B M act बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्या है F R B M act? F R B M act को बस ऐसे समझना है <clears throat> कि जो economy है उस Economy की दो सबसे बड़ी टारगेट है कि उसे कंट्रोल में रखना। एक तो होता है फिजिकल डेफिसिट और एक होता है करंट अकाउंट डेफिसिट। ऊपर की आर्टिकल हमने कंप्लीटली देखा करंट अकाउंट डेफिसिट, जिसमें कि ये कंप्लीटली रिलेट करता है ट्रेड से। ट्रेड में हम कैसे सामान की इंपोर्ट एक्सपोर्ट करें कि ये करंट अकाउंट मेंटेन रहे, अधिक डेफिसिट ना हो पाए। फिजिकल डेफिसिट मतलब वो हो गया कि करंट अकाउंट क्या बताया, वो ट्रेड से रिलेटेड है। फिजिकल डेफिसिट का मतलब क्या हो गया, बहुत ध्यान से समझिएगा। एक टर्म होती है जिसे हम लोग कहते हैं बजट कहते हैं। बजट कुछ नहीं, बस जैसे कि आप एक लिस्ट बनाते हो स्टूडेंट लाइफ में भी कि हाँ मुझे इतन, एक मंथ में कितनी खर्च होगी, आप लिस्ट में बनाते हो, चलो सात हज़ार रुपये रेंट देनी है, तीन हज़ार रुपये मेस में देनी है, दो सौ, दो हज़ार रुपये रख लेते हैं कॉपी किताब के लिए। तो ये आपने एक बजट बना लिया, इतना इतना पैसा आपको खर्च करनी है। और एक आप बना लेते हो कि कितना पैसा कहाँ से आएगी, दस हज़ार रुपये पापा भेजेंगे, दो हज़ार रुपये मम्मी देगी, दो हज़ार रुपये भैया भेजेंगे, काम इससे मेरा चल जाएगा। यही budget, same type of budget government of India भी बनाता है। बट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जब बजट बनाती है, उसे मान लो क्या कि हंड्रेड रुपीज़ उसे जो है क्या कि इनकम हो रही है, बट इसमें से जो है क्या उसे खर्च कितनी करनी पड़ रही है, एक सौ पचास रुपये उसे खर्च करनी पड़ रही है। तो अब फिफ्टी रुपीज़ जो बच रहा है, इसी फिफ्टी रुपीज़ को हम लोग कहते हैं फिजिकल डेफिसिट। हालांकि थोड़ी सी और टेक्निकल डेफिनेशन है इसमें, एक दो चीज़ को और ऐड करते हैं, बट है यही सही चीज़। मतलब कि मतलब आपकी जो जितनी खर्च हो रही है, दिस इज़ खर्च वाला अमाउंट है, ये इनकम वाला अमाउंट है। इनकम कम है, खर्च ज़्यादा है, तो आपको जो एक्स्ट्रा ये पचास रुपये किसी से क्या लेना होगा, कर्ज लेना होगा बोरो करने के लिए, that is known as fiscal deficit. समझ में आ रहा है? तो ये दोनों को टारगेट करना सबसे इम्पोर्टेंट फंक्शंस होता है किसी भी कंट्री का। तो एफ आर बी एम क्या करता है, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने बनाया था, it set target to reduce, क्या कम करनी है, fiscal deficit, revenue deficit, debt to G D P ratio. Fiscal deficit समझ में आ गया। रिवेन्यू डेफिसिट क्या होती है, आप बस अभी एक लाइन में समझो, हम एक बजट की वीडियो अलग से बनाएंगे, वो सब कुछ रेडी है, वो प्रिपेयर होके आएगी, तो उसमें हम लोग बहुत ही आम भाषा में समझेंगे रिवेन्यू डेफिसिट भी क्या होता है। फिजिकल डेफिसिट हम यहाँ से भी समझाने का कोशिश करते हैं। रिवेन्यू डेफिसिट बहुत एक लाइन में। <clears throat> गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बजट ये है। बजट में क्या होता है, क्या रिवेन्यू डेफिसिट जब भी आए, रिवेन्यू अकाउंट आए, इसे फिर आपको समझना है ये daily consumption, day to day चीज़ को खरीदने के लिए, और कैपिटल अकाउंट वाला जो भी बात होगा वो मंथली ओकेजनली वाला खर्च वाला होगा। तो रिवेन्यू अकाउंट में अब आपको मान लो सरकार को कुछ पैसे टैक्स में आ रही है, कुछ पैसे खर्च करना पड़ रहा है, तो ये जो है पैसे आ रही है कम और खर्च हो रही है बहुत ज़्यादा, इसी चीज़ को बोलेंगे रेवेन्यू डेफिसिट। बस अभी के लिए इतना ही, नेक्स्ट डिटेल में समझेंगे फर्दर अपकमिंग लेक्चर में। तो रेवेन्यू डेफिसिट हो गया, डेब्ट टू जीडीपी रेशियो क्या हो गया, आपकी जीडीपी कितनी है और इस इसके रिस्पेक्ट में आप कितना जो है क्या आपके पास डेब्ट है, कितना आप कर्ज लिए हैं फॉरेन कंट्री से। तो सब कंट्री की जीडीपी जितनी है, बट इस केस में इंडिया जो है ना बहुत बैलेंस्ड स्थिति पे, हम लोग अच्छे खासी लिमिट पे हैं, मतलब ऐसा नहीं कि हमने बहुत ज़्यादा कर्ज ले लिया है, हमारी जो जीडीपी है उसके रिस्पेक्ट में, दुनिया के रिस्पेक्ट में हम काफ़ी अच्छी प्लेस पे हैं, तो इसके लिए कोई घबराना वाली बात नहीं था। फिजिकल डेफिसिट और रिवेन्यू डेफिसिट बहुत प्रॉब्लम क्रिएट करने वाली बात है। इसकी पर्पस क्या होती है कि यही Economy को एक बैलेंस्ड पोजीशन पे रखना, to achieve physical stability, country की जो फिजिकल इकोनॉमिक जो है वो स्टेबल रहे। अभी क्या है कि ये थोड़ी सी आप इस जगह से आप एक बार तो देख लीजिएगा ऊपर ऊपर से कि F R B M act जो था ना, इससे पहले एक 2003 में आया था, 2016 में न्यू एफ आर बी एम आया है। ये इसके लिए जो टारगेट सब कुछ सेट रखा गया था वो विजय केलकर कमेटी ने रखा था और ये वाली एन के सिंह कमेटी ने रखा था। इसका नाम रखना याद बहुत ज़रूरी है बिकॉज एग्जाम में पूछ सकता है कि new F R B M act based on N K Singh committee. इसकी जो इम्प्लीमेंटेशन पीरियड रही 2004 से 9 रही, इसकी इम्प्लीमेंटेशन पीरियड 2017 से 22 एंड स्टिल गोइंग ऑन। इसकी टारगेट थी कि फिजिकल डेफिसिट को 0.5% रखा जाएगा। इसने बोला कि रिवेन्यू डेफिसिट 0.85% तक हम लोग कंट्रोल करेंगे और फिजिकल डेफिसिट को रिड्यूस करेंगे 2.5% तक। इसके रूट क्या है कि 0.5% या तो इससे अधिक हो जाएगा या तो 0.5% और इससे कम हो जाएगा, मतलब ये चीज़ 3% जा सकता है या 2% जा सकता है, ये ना मतलब वो 0.5 का इसके मतलब कितना आप ऊपर नीचे जा सकता है उसे ये कहते हैं। ये ओल्ड एफ आर बी एम का था, बहुत ईजी प्रोविजन, जितना जैसे जो हम लोग बात किए हैं आप इसे जब पढ़ेंगे तो एक बार में बस देख लेना है कि यही न्यू हमने जो बात किया, रिवेन्यू डेफिसिट को ब्रिंग डाउन करना था 0.8%, फिजिकल डेफिसिट के टारगेट इसके रूट प्लस माइनस है, और गवर्नमेंट Should bring down revenue deficit from 2.1% of GDP, जो कि 2017 में था, बाय 0.25 ईच ईयर। हर साल कितना कम करने का टारगेट रहेगा, 0.25%, जो कि हम इस समय तक आते आते कि 2022 से 23 तक आते आते हम लोग 0.8% ऑफ जीडीपी ही हमारा बस इतना ही रहे रेवेन्यू डेफिसिट, वो हम टारगेट रखे हुए हैं। रेवेन्यू डेफिसिट मतलब डे टू डे लाइफ की कंजम्पशन और expenditure की बात कर रहे हैं। हर आदमी के लिए, नॉर्मल भी पर्सन कोई है मान लो, उसको यदि हर दिन सामान खरीदने के लिए, जैसे राशन ही खरीदने के लिए यदि उसे संघर्ष करना पड़ रहा है, आप मान लो क्या कैसा आप पे व्यतीत होगा जब जैसे कि आपको डेली मान लो कुछ खरीदना है, चाहे वो आपकी राशन खरीदनी है, दूध खरीदनी है, उसके लिए हर दिन आपको कर्ज किसी से मांगना पड़े, दोस्त से मांगना पड़े, यू फील ह्यूमिलिएटेड, आपको फील बिल्कुल आप में कॉन्फिडेंस ही नहीं आएगी। हाँ मान लो हमें कुछ कैपिटल खरीदनी थी, कैपिटल में हो सकता है कि एक क्लास लेनी थी, आ, उसके 1 लाख रुपए पर लगता, तो आपने क्या किया, वो ई एम आई से ले लिया, वो आपको उतना हर्ट नहीं करेगा जितना हर दिन सामान खरीदना है। इसीलिए हम बार-बार कह रहे हैं, जिक्र कर रहे हैं कि रेवेन्यू डेफिसिट क्या था कि हर दिन जो गवर्नमेंट को पैसा आ रही है और हर दिन जो गवर्नमेंट खर्च कर रही है उसमें यदि मिसमैच हो रहा है तो गवर्नमेंट के लिए ये बहुत बड़ा सिर दर्द है। और ट्रेड के समय में समझे थे हम लोग current account deficit, current account deficit मतलब हर दिन जो सामान खरीद रहे हैं उसकी जो इंपोर्ट हो रही है और जो एक्सपोर्ट हो रही है, इसमें यदि बहुत ज़्यादा मिसबैलेंस है, मिसमैच है, तो ये भी माथे के लिए सिर दर्द है। बिकॉज इसके लिए भी सरकार को डेली अपने घर से, अपने फॉरेन एक्सचेंज से डॉलर जा रही है, डॉलर जाएगी तो कितनी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही थी, हमने उसका इम्पैक्ट देखा। होप सो आपको सब कुछ समझ में आ रहा है। इसके बाद हमने ये देख लिया। तो अब समझते हैं कि state fiscal responsibility and management में क्या एक्ट में है। क्यों न्यू, पहले तो न्यूज़ में क्या था, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने इन्फॉर्म किया the state that borrowing by state owned company, special purpose vehicle और agency borrow from the market will be considered under this limit. तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने कहा यदि आप बोरोइंग करवा रहे हैं, अभी हमने बात किया था हर स्टेट का भी अपनी ओन्ड कंपनी होती है, उसकी ओन पी एस यूज होती है। स्पेशल पर्पस व्हीकल क्या होता है, देखो स्पेशल पर्पस व्हीकल पैसे जुटाने का एक जस्ट लाइक तरीका है। यहाँ पे व्हीकल से गाड़ी का कोई संबंध नहीं है। जैसे मान लो एग्जांपल से समझते हैं, <clears throat> एक कोई स्टेट ले लेते हैं, मान लो कि वो स्टेट इस बार एग्जांपल में लेते हैं, वो सिक्किम है, ठीक है। सिक्किम स्टेट को क्या करनी है ना, इस सिक्किम स्टेट को ब्रॉडबैंड वाईफाई कनेक्शन जो है ना हर जगह इंस्टॉल करवानी है, पूरी स्टेट में जगह जगह पे इंस्टॉल करवानी है। इसके लिए इसने टारगेट बनाया कि इसे खर्च होगा 100 करोड़ खर्च होगा।
बट स्टेट के पास पैसा नहीं है। तो स्टेट ने क्या किया, एक स्पेशल पर्पस व्हीकल नाम का एक मान लो क्या किया, एक बॉन्ड कंपनी एक्ट इस तरीके से बना दिया। इसमें लोगों से कहा, क्या कहा कि आप इस, इस कंपनी में स्पेशल पर्पस व्हीकल में आप इन्वेस्टमेंट कीजिए। उसके बाद क्या होगा, वाईफाई लग जाएगा, वाईफाई लगेगा, सबसे यूज़र फी लिया जाएगा। यूज़र फी मतलब मान लो दो सौ रुपये मंथली सबसे लिया जा रहा है, तो एक लिमिट तक आपको ये तो हंड्रेड करोड़ यदि आप जो इन्वेस्टमेंट हो रही है वो तो आपको मिलेगा ही, प्लस साथ साथ में आपको इंटरेस्ट भी मिलेगा। इस बेसिस पे हर चाहे स्टेट हो चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो, स्पेशल पर्पस व्हीकल बना के वो समय समय पे क्या करता है, पैसा जुटाने का काम करता है। तो एक तो ये हो गया, प्लस पी एस यूज हो गया, स्टेट की अपनी कंपनी हो गई, जैसे O N G C, O N G C किसकी कंपनी है, सेंट्रल गवर्नमेंट की कंपनी। और अलग-अलग एजेंसी जो बोरो करता है वो बोला क्या इसकी जो लिमिट है वो अब F R B M act के अंदर में आएगा इस बात को। उसके बाद मोर और news, as this borrowing has an impact on revenue deficit and fiscal deficit. देखो कोई भी स्टेट है, हाल ओवरऑल वो किसका पार्ट है, इंडिया का पार्ट है, तो इसकी यदि ढेर सारी क्या करता है ये मनी कर्ज में लेता है तो बर्डन किस पे पड़ रहा है, इंडिया पे भी तो पड़ रहा है। और जब इंडिया पे बर्डन पड़ेगा तो वो क्या क्रिएट करेगा, रिवेन्यू डेफिसिट और fiscal deficit. Hope so fiscal deficit revenue deficit में आप समझने में कोई परेशानी नहीं है। फिजिकल डेफिसिट ओवरऑल हो गया और revenue day to day life में जो सरकार को खर्च करना पड़ रहा है और उससे जो टैक्स मिल रहा है उसमें मैनेज हो गया। This borrowing needs the consent of union government under article 293 of the constitution. 293 में एक प्रोविज़न है। अब वो चीज़ बोला कि यदि आप बोरो करते हो तो आपको सबसे पहले कंसेंट लेना होगा सेंट्रल गवर्नमेंट का, तभी आप बोरो कर सकते हो। Under article 293 provides that state may not withdraw the consent of the government of India raised any loan. यदि कोई लोन लेनी है बिना आप जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के कंसेंट के नहीं ले सकते हैं। All state have enacted their F R B M act as per twelfth finance commission. आपको पता है क्या, कोई भी एक्ट यदि ओवरऑल जो जैसे कि जो सब्जेक्ट स्टेट से बिलोंग करता है बट उस पर कानून कौन बना रहा है, सेंट्रल गवर्नमेंट बना रहा है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट के कानून बनाने के बाद वो कानून को हर स्टेट में इम्प्लीमेंट करना होता है, तब वहाँ पे जारी होता है। तो हर state F R B M act को एक्चुअली इनेक्ट किया है, तो देयरफॉर अब उसको इसकी कंप्लायंस को माननी पड़ेगी। और कहता है कि compliance is monitored by the respective state legislature. State की लेजिस्लेचर इसको मॉनिटर करेगी। स्टेट लेजिस्लेचर पता है आपको, जो भी विधानसभा है, विधानसभा में सारे मेंबर्स होते हैं, वो इसे रेगुलेट करेगा।
The normal net borrowing ceiling NBC of each state is fixed by union government in the beginning of each financial year. हर फाइनेंशियल ईयर के स्टार्ट होने से पहले ही क्या करते हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसे फिक्स कर देता है कि आपको कितना बोरो करने का एक लिमिट बना देता है, इससे अधिक आप बोरो नहीं कर सकते हैं। और कहता है क्या 2022 से 23 के लिए इसे डिटरमाइन किया गया था 3.5% ऑफ जीएसडीपी, मतलब स्टेट की जितनी जीडीपी है उसका ओनली वो बोरो 3.5% ही कर सकता है, जो कि बेस्ड ऑन था फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के रिकमेंडेशन पे। बाकी ये डिस्कशन हो गई। नेक्स्ट चलते हैं म्यूनसिपल फाइनेंसिंग। आपको पता है म्यूनसिपल फाइनेंसिंग इंडिया में कब से स्टार्ट होती है? तो यह एक जो है ना स्ट्रक्चर ऑफ गवर्नमेंट था। आपको पता है <clears throat> कि जब हमने एक बहुत मेजर दिन था seventy fourth constitutional amendment and seventy three constitutional amendment, जिसमें कि हमने दो इंस्टीट्यूशन को इस्टेब्लिश किया, एक तो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन, एक अर्बन लोकल बॉडी जिसे आप म्यूनसिपैलिटीज़ के साथ नाम से जानते हैं। यह एक तरह से क्या था कि हम गवर्नमेंट को जो है ना डिसेंट्रलाइज कर रहे थे, मतलब डिसेंट्रलाइज नहीं, हम गवर्नमेंट को ग्रास रूट लेवल पे पहुंचा रहे थे। तो ये सबसे ऊपर सेंट्रल गवर्नमेंट आती है, उसके बाद स्टेट गवर्नमेंट, लोकल गवर्नमेंट, और उस लोकल गवर्नमेंट का दो पोर्शन है, एक अर्बन लोकल गवर्नमेंट, एक पंचायती राज इंस्टीट्यूशन, बिल्कुल आपके गांव लेवल से लेके बिल्कुल सेंटर तक की गवर्नमेंट को ये चीज़ हुआ। तो आरबीआई कहता है क्या, रिलीज्ड फर्स्ट एवर, पहली बार एक comprehensive analysis of municipal finances and covered 200 municipal corporation across all state. कि उसने आरबीआई ने एनालिसिस किया कि कितनी फाइनेंस म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को मिलनी चाहिए इनमें, और उसने कवर किया ऑलमोस्ट पूरे इंडिया में 200 म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को। About finance of municipal corporation, क्या, क्या कैसे उसकी फाइनेंशियल सिस्टम चलती है, कहता है seventy fourth constitutional amendment act 1992 ने ट्वेल्थ शेड्यूल्ड क्रिएट किया, और आपको पता है एलेवेंथ शेड्यूल्ड पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को क्या था, twelfth scheduled urban local bodies, जो कि थर्ड टीयर ऑफ गवर्नमेंट है। फर्स्ट, फर्स्ट हो गया सेंटर, सेकंड हो गया स्टेट, थर्ड हो गया पंचायती राज और urban local bodies. To promote grass root level democracy, आपके घर तक वो डेमोक्रेसी पहुंचे, आप उससे आपको, चूँकि आम इंसान, एक गांव का इंसान कभी भी डायरेक्टली एमपी एमएलए से नहीं मिल सकता है, तो इससे अच्छा है कि चलो एक लेवल हम गांव लेवल पे कर दे, जो कि नगर पंचायत, नगर निगम से जाके मिल के अपनी समस्या का समाधान करवा पाए। However, it doesn't provide a corresponding municipal finance list. Uh, Constitute, uh, in the constitution and it has been completely left to the discretion of government. Municipal finance के लिए ऐसा कोई भी, चाहे वो आरबीआई ने भी रिलीज किया, उसने पार्टिकुलरली ये नहीं बताया कि किस, किस म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन को कितनी अमाउंट मिलनी चाहिए, बस उसने एक, और ना ही इसे कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशनड है, और ये कंप्लीट डिस्क्रिप्शन करता है, डिपेंड करता है स्टेट गवर्नमेंट पे कि वो कितना अमाउंट उसे देता है। नेक्स्ट बात करते हैं अब टैक्सेशन पे। टैक्सेशन में पहला आर्टिकल है goods and services tax GST के बारे में। आपको ऑलरेडी पता है जीएसटी काफ़ी फेमस रहा कि यह एक डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स था। GST is a comprehensive multi stage destination based single domestic tax on a consumption of goods and services पे। और इसकी सबसे इम्पोर्टेंट बात थी क्या कि, अ, हमने इसको इसीलिए इंक्लूड किए, लाया जीएसटी को, ताकि हम कैस्केडिंग इफेक्ट को दूर करना चाहते थे। मतलब क्या कि <clears throat> जीएसटी का मेरे ख्याल से बस एक ही लाइन में एक चीज़ समझना है। जैसे पहले क्या होता था, मान लो हमें एक क्या करनी है, केक बनानी है, तो केक बनाने के लिए बेकरी शॉप के लिए तो वो कहीं से वो आटा खरीद के लाया, तो आटा खरीद के लाता है, फ्लोर खरीद के लाता है, तो इस पे भी उसे इनिशियल में टैक्स पे करना पड़ा। फिर इसमें वैल्यू एडिशन करके हमने ब्रेड बनाया, तो हमने यहाँ पे भी हमें टैक्स पे करना पड़ रहा है। तो हम क्या कर रहे हैं, और ओवरऑल ये टैक्स का बर्डन किस पे पड़ता था, पीपल पे पड़ता था। इस इम्पैक्ट को हटाने के लिए इस चीज़ को हमने इंट्रोड्यूस किया जीएसटी को। बाकी डिटेल ऑफ जीएसटी आप पढ़े ही होंगे, अभी यहाँ पे बात करेंगे तो फिर वो काफ़ी लॉन्ग लेक्चर हो जाएगी। मोर अबाउट जीएसटी के बारे में क्या कहता है कि first discussed by Kelkar task force in 2003। कैसे इंट्रोड्यूस हुआ हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, हंड्रेड फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके हमने इसे इंट्रोड्यूस किया। कहाँ से ये, ये बात जो हम लोग कर रहे थे जीएसटी के सबसे बड़ी importance, levied at every value addition point. हम इसे कहाँ पे लेते हैं, हर जहाँ जहाँ वैल्यू एडिशन हम करते हैं उस पॉइंट में ही। जैसे हमने मान लो कि जब हमने आटा खरीद के लाया, फ्लोर खरीद के लाया, और इसके बाद हमें इसमें वैल्यू एडिशन मान लो टेन रुपीज़ की हुई ब्रेड बनाने में, तो ओनली इस लेवल पे टैक्स इंक्लूड होगा इस टेन रुपीज़ पे, ना कि ओवरऑल अमाउंट जो हमने इधर ऐड किया है उस पे टैक्स होगा। इसी को कहते हैं levied at L U levied at every value addition point. और कहता है क्या कंपोनेंट्स ऑफ जीएसटी क्या क्या है, तो एक सी जी एस टी है जो कि सेंटर को ये टैक्स का हिस्सा मिलता है, एक स्टेट जीएसटी जिसको एस जी एस टी है, ये पोर्शन उस स्टेट को मिलेगा जहाँ पे ये कंजम्पशन हुआ है, जहाँ डेस्टिनेशन वेस्ट मतलब क्या होता है कि मान लो कि प्रोडक्शन हो के भले ही वो पहुँचा है, मान लो गुजरात में प्रोडक्शन हुआ है, वो पहुँच गया हरियाणा में, तो टैक्स उसे मिलेगा हरियाणा गवर्नमेंट को जहाँ पे वो चीज़ पहुँचा है डेस्टिनेशन बेस्ड। और यदि इस केस यूनियन टेरिटरी के केस में उसे मिलेगा यूनियन टेरिटरी केस में, और दो जब स्टेट में टैक्स का डिवीजन करना होगा तो उसे बोलेंगे I G S T, integrated G S T.
कंसर्निंग लॉ क्या है कि पार्लियामेंट ने two sixty two forty six A बनाया। Parliament legislature of the every state has power to make law with respect of goods and services tax imposed by union और सच गवर्नमेंट। जीएसटी के आने से ढेर सारी टैक्स जो है सबज्यूम हो गई जीएसटी के अंदर में। इतनी सारी पहले स्टेट की टैक्स हुआ करती थी, ये सब सेंटर की टैक्स होती थी, ये सभी को हमने सबज्यूम कर दिया जीएसटी के अंदर में। और कुछ टैक्स ऐसा था जो जीएसटी से बाहर रहा, जैसे कि वाइन पे भी, भी देखते हैं आप, जो पेट्रोल पे जो है, इलेक्ट्रिसिटी पे, इन सभी पे जीएसटी नहीं लगता है, तो इससे जीएसटी से बाहर रखा गया। बिकॉज इसमें से जो भी चीज़ को बाहर रखा गया उसमें स्टेट का major source of money state को उससे मिलता था। तो हमने पहले ही बात किया था कि स्टेट तो एक तो ऐसे ही कंगाल रहता है, उसके पास पैसे नहीं रहते हैं, ऊपर से वो वो एग्री नहीं कर रहा था इस पॉइंट पे कि हम जो है क्या इसको जीएसटी के कॉम्बेट में अंदर में लाया जाए, तो दैट्स वाई ये अभी भी बाहर है। बाकी जीएसटी काउंसिल ने कहा है जब ऐसा एक अप्रोप्रिएट टाइम आएगा तो इसे भी हम लोग जीएसटी के अंदर में सबज्यूम कर लेंगे। बात करते हैं कि ये सारी जीएसटी से रिलेटेड कुछ भी डिस्कशन, डिबेट, आगे क्या फर्दर रेट करनी है, किस पे कितनी रेट रखनी है, ये सभी डिसीजन जीएसटी काउंसिल लेते हैं। जीएसटी काउंसिल एक ज्वाइंट फोरम है, सेंटर और स्टेट के बोथ, हर स्टेट के एक एक मेंबर्स में प्रेजेंट रहते हैं जो कि जीएसटी रेट को डिसाइड करते हैं। यह एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। हंड्रेड वन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से हमने इंट्रोड्यूस किया जीएसटी को अंडर टू सेवेंटी नाइन ए में। इसके मेंबर जो हैंगे यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर चेयरपर्सन होंगे, उसके बाद यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट, ये भी यूनियन मिनिस्टर ही हुआ, ये दोनों हो गया रिप्रेजेंट कर रहा है यूनियन के तरफ से। बाकी हर स्टेट की तरफ से या तो खुद फाइनेंस मिनिस्टर आ जाए या उसमें किसी को उसका चार्ज ऑफ फाइनेंस दे दे, उसके थ्रू जो है एक मेंबर ईच स्टेट से एक मेंबर आएगा और इस बेसिस पे क्या होता है जीएसटी काउंसिल बनती है। तो मतलब हर स्टेट का मेंबर हो गया, उसके बाद जो है फिर चेयरपर्सन हो गए मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस और एक और मिनिस्ट्री हो गई, ये सब मिलके क्या करते हैं डिसाइड करते हैं by on the basis of voting method से इसकी डिसीजन होती है। कहता है क्या other key terms in the context of GST, कहता है क्या सिन गुड जो भी हैं, जैसे कि sin goods are those goods on which government impose sin tax, special tax placed on goods and services that are seen to be socially determined. जैसे मान लो सीन गुड्स किसे कहते हैं, जैसे सिगरेट हो गया, टोबैको हो गया, उसे सीन गुड्स कहते हैं। और एक टर्म इसमें होता है सर्कुलेटिंग ट्रेडिंग। सर्कुलेटिंग ट्रेडिंग का मतलब क्या होता है? Circulating trading refers to fraudulent availing input tax credit by traders by issuing, कि कुछ ट्रेडर्स ऐसा कर सकते हैं कि हमने बात किया था कि टैक्स जो अब होगा हर उस प्लेस पे होगा जहाँ पे वैल्यू एडिशन हुआ है, और इस जगह वैल्यू एडिशन पे जो उसने टैक्स पे किया वो टैक्स के बारे में मान लो क्या हुआ कि थोड़ी सी यदि आप समझना चाहते हैं तो उसको ऐसे समझ लीजिए। मान लीजिए एक्स पर्सन था, वाई पर्सन था, जेड पर्सन था।
एक्स पर्सन ने कोई सामान बनाया, इसने मान लो क्या हंड्रेड रुपीज़ का बनाया, इसने टेन रुपीज़ टैक्स दिया, इस सामान को फर्दर आगे बढ़ा दिया। वाई वाई ने पर्सन को मान लो अब जो है क्या ये इसके पास तो हंड्रेड रुपीज़ में वो लिया, प्लस ये टैक्स के अमाउंट भी क्या किया, इसे पे कर दिया। तो ये जो टैक्स की अमाउंट है ना, ये टैक्स की अमाउंट को जब जो इसने पे करा था, बिकॉज ये तो फाइनली आगे बर्डन बढ़ गया, तो ये टैक्स के लिए बोलेगा क्या हम जो है क्या मुझे ये टैक्स दे दो। बट इसमें फ्रॉड करने के लिए ये कुछ लोग क्या करेंगे, प्रोडक्शन करेंगे ही नहीं, ओनली जो है क्या क्या करेंगे, इनवॉइस रिलीज़ कर देंगे कि हाँ मुझे इनपुट टैक्स क्रेडिट मैंने इतना भरा है, मैंने इतना प्रोडक्शन किया, मुझे वापस चाहिए। तो इस इस चीज़ को कहते हैं सर्कुलेटिंग ट्रेडिंग। उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है इनपुट टैक्स क्रेडिट, यही बात है क्या, वन कर one can reduce tax that has already been paid on inputs. यदि इनपुट खरीदने के समय में एक्स ने टैक्स भरा है तो इस टैक्स को क्या करेगा बाद में जो है उसके पास मान लो अकाउंट में ये पैसा जमा है और ये टैक्स आगे फर्दर बढ़ गया, तो वो इनपुट टैक्स क्रेडिट बोलेगा मैंने तो ऑलरेडी पे किया है, तो अब आगे वो टैक्स नहीं देगा उस उतनी अमाउंट, तो उसे कहते हैं input tax credit. Next point है जीएसटी कंपनसेशन सेस। देखो सेस और सरचार्ज क्या होता है इकोनॉमिक्स में, ऐसा समझते हैं कि देखो एक वर्ड है सेस एंड सरचार्ज। मान लो सरचार्ज, मान लो आपका इनकम है, इनकम है हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, तो इनकम पे आपको क्या पे करना होता है, इनकम टैक्स, ठीक है। हम मान लेते हैं ये टेन रुपीज़ जो है ये टैक्स के लिमिट के अंदर में आ रही है। अब ऐसा बोलिएगा टेन में तो कोई लगता नहीं, वो हम नहीं, बस ये समझने के लिए मान लो ये हंड्रेड रुपीज़ जो है आपकी इनकम है, तो इस पर जो टैक्स लगी, सपोज करते हैं इस पर टैक्स लगी दस रुपये की, तो ये है टैक्स अमाउंट मेरा। अब इस टैक्स पे जो टैक्स लगेगा, मान लो गवर्नमेंट कहती है क्या हम वन परसेंट क्या लेंगे, सरचार्ज लेंगे, तो सरचार्ज आपके इनकम पे नहीं लगेगा। आपका जो ये टेन रुपीज़ टैक्स था तो वन परसेंट ऑफ टेन लगेगा, तो ये जो अमाउंट हो जाएगी one into one by hundred into ten means cut के, तो जीरो पॉइंट वन रुपीज़ ये आपका क्या हो गया, ये हो गया सरचार्ज। इस सरचार्ज अमाउंट को आप उसमें टैक्स में ऐड कर लो, मतलब टेन पॉइंट वन रुपीज़ अब हो गया आपका टोटल टैक्स। फिर जब सेस लगाने की बात होगी तो सेस भी मान लो वन परसेंट है, फिर वन परसेंट ना तो इनकम पे लगेगा ना तो इस टैक्स पे लगेगा, अब लगेगा टैक्स प्लस सरचार्ज जो इंक्लूड हुआ है इस अमाउंट पे फिर सेस ऐड होगा वन परसेंट, यानी कि one percent of ten point one rupees. तो सेस और सरचार्ज जनरली गवर्नमेंट तब इंट्रोड्यूस करती है कुछ डेवलपमेंटल काम हो, जैसे एजुकेशन के पर्पस से cess government of India release कर करती है। जैसे इससे पहले जो सेस था वो किसान कल्याण सेस था, इंफ्रास्ट्रक्चर सेस होता है, डेवलपमेंटल सेस होता है, इन्वायरमेंट को क्लीन करने के लिए सेस होता है। ये जनरली रिच पर्सन से लिया जाता है ताकि इनकम की बैलेंस हो और कुछ अच्छा डेवलपमेंट वाला काम भी हो जाए। तो जीएसटी कंपनसेशन सेस क्या था, <clears throat> जो कि रूल 22 2022 में कहता है क्या, compensation cess will continue to be levied from July first 2022 से थर्टी फर्स्ट मार्च 2026 तक जो है, मतलब सेस एंड होने वाली थी, एंड डेट आ चुकी थी, हमने अब तक के लिए जीएसटी मतलब सेस लगाया था, but still government of India को लगता है कि अभी सेस लेना और ज़रूरी है, तो ये कंटिन्यू रहेगा। उसके बाद कहता है GST applicability on pre packaged and label goods. कुछ दिनों पहले आपने न्यूज़ सुना होगा कि अब जो है ना single packaged food like cereals हो गया, पल्सेस हो गया, फ्लोर हो गया, आटा, मतलब जो भी पैकेज्ड फूड भी है उस पर भी जीएसटी लगेगा। इवन जो है कि पनीर, जैसे आप नाम सुना होगा, यदि आप पनीर बिना पैकेज्ड लेते हो उस पर जीएसटी नहीं लगेगी, लेकिन पैकेज्ड पनीर लेते हो तो उस पर जीएसटी लगेगी। ये एक न्यूज़ था। नेक्स्ट वन है एंटी प्रॉफिटरिंग। तो कहता है क्या, central board of indirect tax and customs empowered CCI मतलब competition commission of India to decide on anti profiteering issue. क्या होता है anti profiteering issue? Under section 171 of central goods and services act 2017, profiteering is defined as wilful action of goods and services suppliers to not pass the benefits of any tax reduction. जैसे कि मान लो गवर्नमेंट ने क्या किया, पहले सेस किसी पे 8% था, अब गवर्नमेंट कम करके 5% किया, बट जो है क्या कर रहा है, उसकी जो इंटरमीडिएरी है वो क्या कर रहा है, ये टैक्स को सरपास ही नहीं कर पा रहा, दे, दे ही नहीं रहा है उसके रेसिपिएंट को, उसके बेनिफिट को। तो इस पे एक्शन लेने के लिए बोला गया है किसके द्वारा, central board of indirect tax and custom, इसको एम्पावर्ड किया गया कि आप इस पे, इस इशू पे आप कर सकते हो डिसाइड इस मैटर पे जो आपको करना है। अब चल बात करते हैं जो अभी के लिए कुछ इम्पोर्टेंट डिबेट बना हुआ है डिजिटल टैक्स के बारे में। क्या होता है डिजिटल टैक्स, पहले समझते हैं। डिजिटल टैक्स समझने के लिए आपको सबसे पहले समझना होगा इक्वलाइजेशन लेवी, उसे समझते हैं यहाँ से। देखो इक्वलाइजेशन लेवी क्या था कि आप मान लो क्या होता है क्या, अभी जैसे इस लेक्चर को आप यूट्यूब पे देख रहे हैं, तो यूट्यूब में क्या होगा, आपको एक ऐड देखने को मिलेगा, एडवर्टाइजमेंट देखने को मिलेगा। ये जो एडवर्टाइजमेंट होती है तो इस एडवर्टाइजमेंट से क्या हुआ, ये एडवर्टाइजमेंट हुआ कैसे? एडवर्टाइजमेंट कभी भी जो आती है उसमें दो पर्सन होते हैं, एक तो पर्सन हुआ ए जिसको अपनी कंपनी की कुछ ऐड करवानी है, तो उसने जो ऐड करवाया तो इस, इसके लिए इसने क्या किया, अमाउंट किसको दिया, गूगल को दिया। अब ये एडवर्टाइजमेंट के पैसे गूगल क्या करेगा, ये शेयर करेगा दो आदमी के बीच में। एक अमाउंट तो वो खुद रखेगा उसका और एक दे देगा जिसकी वीडियो पे वो ऐड चला है, ठीक है। तो पहले क्या था, तो यहाँ से भी तो रिवेन्यू जनरेट हो रहा है और रिवेन्यू पे कर, मान लो पे करने वाला इंडियन कंपनी था, इंडियन कंपनी ने एडवर्टाइजमेंट के लिए पैसा दिया और गूगल प्रॉफिट इंडिया के दर्शक से कमा रहा है, इंडियन व्यूअर से, तो ऑब्वियस सी बात है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को भी टैक्स देना पड़ेगा। बहुत पहले तक ये चीज़ नहीं था, तो अब लेकिन क्या हुआ कि हर डेवलपिंग नेशन ने, चूँकि डेवलपिंग नेशन की इसमें इंटरेस्ट ज़्यादा है, क्यों, जितनी भी बिग टेक कंपनी है, चाहे वो यूट्यूब हो, चाहे वो फ्लिपकार्ट हो, चाहे वो बड़ी बड़ी अमे जो भी, सॉरी फ्लिपकार्ट तो इंडियन कंपनी है, अमेजन हो, तो ये सब कंपनी जो है ये फॉरेनर फॉरेनर फॉरेन कंपनी है। फॉरेन कंपनी है तो वो बट इसके लिए टैक्स पे नहीं करता था और ह्यूज अमाउंट जो है अर्न कर रहा था इंडिया से। तो सारे डेवलपिंग कंट्री मिलके एक कंसेंसस बनाते हैं कि हम इस पर टैक्स लेंगे। तो इस पे इशू क्या हुआ कि उसी पे एक <clears throat> जी ट्वेंटी फोर ग्रुप है, जी ट्वेंटी फोर ग्रुप है क्या है, तो ये समझ लो कि जो डेवलपिंग जितनी भी कंट्री है दुनिया में, दो मेजरली कंट्री के ग्रुप है, एक डेवलपिंग एक डेवलप्ड। डेवलपिंग में सारी के सारी ऑलमोस्ट एशिया के सभी कंट्री आ जाती है, अफ्रीका वगैरह आ जाता है, ब्राज़ील सब आ जाता है। बट जो डेवलप्ड छः सात कंट्री है, जैसे अमेरिका हो गया, यूरोप हो गया, ये सब काफ़ी डेवलप्ड कंट्री है और सारी की सारी बिग टेक उसी की है। तो ये डेवलपिंग कंट्री के जो ग्रुप है इसने ऑब्जेक्ट किया, क्या चीज़ ऑब्जेक्ट किया, to the proposal of making sovereign commitment to not to introduce any future digital services tax. Developed country ये चाहता था क्या कि अब जो है फ्यूचर में कि आप कोई भी डिजिटल सर्विस टैक्स नहीं लगाएंगे। जैसे कि आप अभी देखा कि जो गूगल वाला जो एडवर्टाइजमेंट पे जो डिजिटली जो हम टैक्स लगा रहे हैं, वो चाहता था अब फ्यूचर में इस पर भी कभी ऐसा इस टैक्स, इस तरह का टैक्स ना लगे। लेकिन जी ट्वेंटी फोर ने ऑब्जेक्ट किया, बोला नहीं हम तो लगाएंगे यदि हमारे इंटरेस्ट के खिलाफ कभी जाएगा तो। इसे समझते हैं जी ट्वेंटी फोर को, एक मिनट तब आते हैं हम आर्टिकल पे। देखो पहले एक तो जी सेवेंटी सेवन बना था ओरिजिनली जो है group of seventy seven developing country, seventy seven developing country in fifteenth June nineteen sixty four. अभी इसकी मेंबर वन थर्टी फोर है। इस मेंबर का एक वर्किंग ग्रुप जो कि काम करता इंटर गवर्नमेंटल ग्रुप के तरह इंटरनेशनल मॉनेटरी अफेयर्स के थ्रू, मतलब जो भी इकोनॉमिक रिलेटेड बात जो थी, इसने एक स्पेशल ग्रुप बनाया जी ट्वेंटी फोर एक्चुअली उस समय ट्वेंटी फोर मेंबर थे, इसीलिए इसको जी ट्वेंटी फोर कहते हैं। अभी इसकी मेंबर ट्वेंटी एट प्लस वन है, ट्वेंटी एट प्लस वन, हाँ ट्वेंटी नाइन मेंबर है, जिसमें से कि इंडिया तो मेंबर है ही, बट चाइना भी इसमें है, तो चाइना ट्वेंटी एट प्लस वन में आता है, वो ऑब्जर्वर स्टेटस उसे मिला हुआ है। तो ट्वेंटी नाइन मेंबर अभी प्रेजेंटली में, हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है। इसकी काम क्या है कि पर्पस क्या है, coordinate the position of developing country की पोजीशन को on monetary and developmental issue में इंटरनेशनल फ्रंट पे रखना, सारी सभी सामूहिक आवाज़ मिल के, एक डेवलपिंग कंट्री का आवाज़ मिल के वहाँ पे प्रेजेंट करना, to coordinate the positions of developing country on the monetary and developmental issue. ठीक था, तो ये तो न्यूज में थी जो हमने देखा। मोर ऑन और क्या डिजिटल सर्विस टैक्स क्या था कि digital service tax is a part of OECD two pillar plan. OECD organisation of economic cooperation group जो है उसकी क्या कहता है एक प्लान था, agreed by 138 country including India ने भी डिजिटल सर्विस टैक्स पे एग्री किया था। रिफॉर्म क्या चाहता था, ग्लोबल टैक्सेशन रूल पे रिफॉर्म हो, एड्रेस टैक्स चैलेंज हो, ये चीज़ था। अबाउट डिजिटल टैक्स, तो digital tax is tax levied on digital goods services digital business activities. जो भी डिजिटल गुड्स है, मतलब जिसकी की जिसे आप रियल वर्ल्ड में नहीं देखते हो, बट वो एक गुड्स के तरह बिहेव हो रहा है या सर्विस के तरह बिहेव हो रहा है, जिससे इनकम जनरेट हो रहा है, तो उस पर आपको टैक्स पे करना होगा। इंडिया ने इंट्रोड्यूस किया सिक्स परसेंट इक्वलाइजेशन लेवी, क्या चीज़, equalisation levy, a digital tax on non resident digital company. जैसे मान लो गूगल था, नॉन रेसिडेंट इंडिया की कंपनी नहीं थी, तो इट वाज लिमिटेड टू, बाकी आपको लगेगा तो इंडिया की कंपनी यदि ऐसा करे तो उससे क्यों नहीं लेंगे, तो अरे इंडियन कंपनी यदि अर्न कर रही है तो फाइनली ऑन एन एवरेज उसको लास्ट में तो इंडियन पर्सन को इनकम टैक्स भरना ही होगा, बट गूगल थोड़ी ना इंडिया में आके इनकम टैक्स भरेगा। तो इंडिया तो ऐसे जो नॉन रेसिडेंट कंपनी है उसके लिए हमने सिक्स परसेंट इक्वलाइजेशन लेवी लेंगे, and it was limited to online advertisement services. एक चीज़ OECD inclusive framework on BEPS, BEPS क्या था, बेस इरोजन प्रॉफिट शिफ्टिंग, इस टर्म को आप जान लीजिए क्या होता था base erosion profit shifting. Actually ये चीज़ आगे भी अभी इस पे न्यूज में है, बेप्स के बारे में था, तो हम दोनों जगह को एक साथ मिलके अभी डिस्कस कर देते हैं व्हाट इज़ बेप्स क्या होती है। तो देखो बहुत ध्यान से समझना। <clears throat> बहुत समय तक चूँकि होता क्या है ना कि Economy में या फिर हर जगह दुनिया में, मतलब आप कितनी भी रूल ले आओ उसमें कहीं ना कहीं एक छोटा सा लूप होल निकाल के, लूप होल्स निकाल के क्या करता है वो कि फ्रॉड कर ही लेता है वो। तो ऐसे ही क्या हुआ कि हमने क्या किया था, बहुत सारे कंट्री ने, और बेप्स को भी समझने से पहले जो है ना कि एक चीज़ और आपको समझनी होगी, क्या एक टर्म है डी टी डबल ए।
डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट हुआ क्या, ऐसे समझते हैं। मान लो एक मिस्टर एक्स एक प्रोफेसर हैं जो कि इंडियन है ये, और ये जाते हैं कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी लेक्चर देने के लिए। तो मान लो ये इन्होंने जब लेक्चर वहाँ दिया तो इन्हें जो है टू लाख रुपीज़ जो है, आ, उन्हें कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की तरफ से दिया गया, रॉयल्टी के अमाउंट में इसे मिला इतना। तो जब इन्हें दो लाख रुपए मिला होगा तो क्या हुआ कि दो लाख जब इसे मिला तो यूके गवर्नमेंट ने इससे टैक्स लिया होगा कि मान लो कि हम बस एक एवरेज समझने के लिए इसने क्या किया होगा, वन थाउजेंड रुपीज़ टैक्स यूके में पे कर दिया, बाकी रेस्ट ऑफ अमाउंट लेके इंडिया आ गया, ये रेस्ट अमाउंट लेके इंडिया आ गया। अब जैसे ही इंडिया आएगा तो चूंकि इंडिया में मिस्टर एक्स को क्या करना होगा, मिस्टर एक्स को फिर ये तो यूके गवर्नमेंट को दिया है, यूनाइटेड किंगडम ब्रिटेन को, इंडिया में भी उन्हें टैक्स पे करना होगा जब इनकम टैक्स रिटर्न उसे ईयरली भरना होगा। तो क्या हो रहा है, इस सेम अमाउंट पे, ये टू लाख अमाउंट पे इसे टैक्स इंडिया में भी पे करना पड़ रहा है और जो है यूके में भी करना पड़ा। मतलब सेम इनकम के लिए दो जगह टैक्स पे करना ये तो कहीं भी किसी भी तरह से सही नहीं है। तो इसके लिए क्या किया गया, अब हर कंट्री आपस में D T double A sign करते हैं, double tax avoidance act, double tax को अवॉइड करना है। मान लो यदि अब इंडिया प्लस यूके क्या करेगा, D T double A signed कर लिया है, तो यदि कोई इंडियन पर्सन है उसने यूके में टैक्स दे दिया तो उसे अब इंडिया में देने की टैक्स ज़रूरत नहीं है। बट कोई और कोई फॉरेन सिटीजन है उसने इंडिया में टैक्स पे कर दिया तो यूके में देने की ज़रूरत नहीं है। ये था डी टी डबल ए। ये क्यों बनाए थे हमने? हमने अच्छाई के लिए बनाया था, बेनिफिट के लिए बनाया था कि किसी को प्रॉब्लम सफ़र नहीं करना पड़े। बट इसकी लूपहोल्स ऐसे उठाया गया तो उसके उसके लिए जो टर्म आता है बेस इरोजन प्रॉफिट शिफ्टिंग। तो हमने इसी के तहत क्या किया कि हमने कुछ कंट्री को बोला क्या, यदि उस कंट्री से मान लो क्या होता है इन्वेस्टमेंट आता है तो एक्चुअली वो कंट्री, अब जैसे कि मान लो ऐसे समझो एक कंपनी ले लेते हैं, मॉरिशस ले लेते हैं, एक इंडिया है। यदि कुछ इन्वेस्टमेंट मॉरिशस में कोई कंपनी एक्स है, ये एक्चुअली मॉरिशस में खुद जब मान लो टैक्स दे रहा है और यही कंपनी मेन ऑफ मॉरिशस में है और इंडिया में भी गुड्स एंड सर्विसेज सप्लाई कर रहा है, तो इंडिया में उसे टैक्स देने की कोई ज़रूरत नहीं है। जस्ट लाइक यदि D T double A signed है तो इंडिया ने मॉरिशस से भी D T double A signed किया हुआ है, तो इस लूप होल्स का फ़ायदा उठाने के लिए बहुत सारे कंट्री ने क्या किया, मान लो उसकी सारी बिजनेस चल रही है इंडिया में, इंडिया में सारी बिजनेस चल रही है, उसने क्या किया ना, अपनी एक छोटी सी ब्रांच, एक छोटा सा छोटा सा मतलब जैसे लुक्कड़ टाइप का दुकान होता है, उसने क्या किया जाके मॉरिशस में खोल दिया। और आपको पता है कि मॉरिशस में टैक्स रेट बहुत कम है, बहुत सारी चीज़ों पे, तो जैसे सिक्योरिटी गेन टैक्स वगैरह सब है, वहाँ पे ऑलमोस्ट जीरो के परसेंट पे है। वही चीज़ इंडिया में काफ़ी हाई परसेंटेज रेट पे। तो इस टैक्स से बचने के लिए इसने क्या किया, आ, वो जाके मॉरिशस में कंपनी खोल लिया। तो इस, इससे क्या हो रहा है, बेस इरोजन हो रहा है एंड प्रॉफिट शिफ्ट हो जा रहा है। नाम ही है बेस इरोजन प्रॉफिट शिफ्ट, मतलब बेस को इरोजन मतलब क्या, इरोड कर रहा है, खा रहा है। इंडिया में उसकी बेस थी उस कंपनी की, बट इंडिया में टैक्स नहीं दे रहा है, तो मतलब बेस को इरोड कर रहा है। और प्रॉफिट शिफ्ट हो रहा है क्या कि प्रॉफिट जो इंडिया में प्रॉफिट वो कर अर्न, मतलब इंडिया को मिलना चाहिए था वो प्रॉफिट, उसका कुछ पार्ट, वो पार्ट या तो चले जा रहा है मॉरिशस या फिर जो कंपनी कंप्लीट प्रॉफिट अपने पास लेके वो चले जा रहा है। तो ये चीज़ था बेप्स के बारे में। अब देखते हैं न्यूज़ क्या कहता है क्या। तो इस, इस बात पे कंसर्न OECD ने जताया। तो OECD inclusive framework on BEPS में क्या कहता है, base erosion profit shifting refers to tax planning strategy used by multinational. क्या बोल रहा है, टैक्स प्लानिंग इन स्ट्रेटेजी बनाता है कौन, मल्टीनेशनल बड़ी बड़ी कंपनी बनाती थी, जो कि एक्सप्लॉइट करता था gaps and mismatch in tax rule to avoid pay tax. देखता था जहाँ पे भी थोड़ी सी लूप हॉल्स है टैक्स रूल में, उसको यूज करके वो क्या करता था, टैक्स की चोरी करता था। तो इसको एड्रेस करने के लिए हमने जो है क्या, OECD framework is based on two pillar. Pillar one कहता है क्या, रीएलोकेशन ऑफ टैक्सिंग राइट, जिसकी टैक्सिंग राइट है उसे रीएलोकेट करो, उसे दे दो। और सेकंड बोला क्या, global anti base tax erosion mechanism में कि global minimum corporate track tax 15%। देखो मॉरिशस के इसमें ऐसा क्यों हुआ था, बिकॉज क्या रीज़न था कि मॉरिशस टैक्स ही नहीं ले रहा था। यदि मॉरिशस भी मिनिमम मान लो 15% टैक्स ले रहा है, इंडिया भी 50% टैक्स ले रहा है, तो उस पर्सन को अब ज़रूरत ही नहीं है क्या कि मान लो कि यहाँ पे आके एक ब्रांच खोलने का। यहाँ ब्रांच इसलिए ना खोला बिकॉज यहाँ रेट ऑफ इंटरेस्ट कम था, तो इसलिए बोला अब दुनिया की चाहे कोई भी कंट्री हो, मिनिमम कॉरपोरेट टैक्स जो है ना आपको 15% तो लेना ही है। अब यदि कोई कंट्री 15 रखता है, कोई कंट्री 20 रखता है, तो वो उसकी प्रॉब्लम है। अधिक अधिक आप टैक्स लेंगे तो अधिक इन्वेस्टमेंट आपके यहाँ नहीं आएगा, तो मिनिमम 50% आपको लगानी है। ये क्यों था? क्योंकि prevent multinational from paying low taxes and की मल्टीनेशनल कंपनी टैक्स नहीं देता, इसलिए हम ये फ्रेमवर्क लेके आए। और make them pay taxes wherever they operate and conduct business, जहाँ वो बिजनेस कर रहा है वहाँ उसे टैक्स पे करना है। बाकी ये पॉइंट हमने देख लिया। डिजिटल सर्विस टैक्स के बारे में एक कहता है क्या, ये थोड़ी सी आप समझना है क्या। The new levy now include 2% digital service tax और इक्वलाइजेशन लेवी किस पे, and trade and services of foreign e commerce company. अब हमने ये चीज़ अभी तक हमने बात किया था एडवर्टाइजमेंट ऑफ गूगल पे, हमने उस पर भी लगा दिया जो कंपनी जैसे फॉरेनर ई कॉमर्स कंपनी है उस पर भी डिजिटल सर्विस टैक्स हमने लगा लिया, बिकॉज वो ऑपरेट कर रहा है डिजिटली, इंडिया में उसकी कोई वो ब्रांच नहीं है ऑफलाइन, दैट्स वाई उसे डीएसटी पे करना होगा। DST is aim to ensuring that non resident, जो यहाँ नहीं रह रहा है, digital service provider pay their fair share of tax to Indian government, या फिर जिस गवर्नमेंट में जो दुनिया में भी जिस जगह जा रही है वो जहाँ की वो सिटीजन नहीं है वहाँ उसे टैक्स पे करनी है। OECD के बारे में, ऑर्गेनाइजेशंस ऑफ, ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है फॉर इकोनॉमिक कॉपरेशन। किसके लिए ये काम करता है? इकोनॉमिक रिलेटेड हेल्प के लिए। 1961 में बना था। It established in 1948 to help administer the Marshall Plan for Europe. थोड़ी सी एक लाइन देखते हैं क्या मतलब था मार्शल प्लान का। मतलब वर्ल्ड वार टू एंड हुआ, पूरी के पूरी यूरोप तहस नहस थी, आपस में लड़ के सब कुछ बर्बाद कर लिया था, economy पूरी की पूरी बर्बाद हो चुकी थी, economy रुइंड हो चुका था, economy डिवास्टेटेड, पूरी की पूरी डिसरप्चर economy में, फेमाइन लार्ज स्केल पे आ चुका था। तो जिसके वजह से तो एक पर्सन थे George Marshall, George Marshall Harvard University में स्पीच देते हैं, जो कि बात करते हैं क्या यूरोपियन नेशन को क्रिएट करना चाहिए एक ऐसा प्लान जो कि एक इकोनॉमिक रिकंस्ट्रक्शन करे, हम लोग आपस में क्यों लड़े जब एक ही जगह रहना है। तो इसी चीज़ को कहते हैं इकोनॉमिक मार्शल प्लान, और जो कि एक तरह का बेस भी बना इकोनॉमिक यूरोपियन यूनियन बनने में। यूरोपियन यूनियन जानते हैं आप, आज यूरोप की जितनी भी सारी कंट्री है एक तरह का वो एक परिवार है, फैमिली है। आपको एक कंट्री से दूसरे कंट्री जाने में ना ही वीज़ा दिखाना पड़ता है, मतलब जस्ट लाइक जैसे इंडिया में एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाते हैं, यूरोप में एक कंट्री से दूसरे कंट्री लोग जाते हैं। इसकी मेंबर इंडिया नहीं है, ध्यान में रखनी है। ये बात करता है better policy for better lives, बाकी कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये लाइनर है, आप इसे पढ़ सकते हैं, कंसेप्ट कुछ नहीं है। Taxation on virtual digital assets, बहुत ध्यान से देखनी है। इंडिया गवर्नमेंट ने बजट में कई बार इसका चर्चा किया। कहता है क्या, CBDT Central Board of Direct Taxes amended income tax rule को अमेंड किया, specify ways to comply with the new TDS provision on virtual digital asset. CBDT ने कहा, क्या कहा कि अब जो है जो न्यू वर्चुअल डिजिटल एसेट है उस पर क्या करना होगा, टीडीएस देना होगा। इसको थोड़ा सा पहले ऐसे समझो, जो न्यूज़ था ये था न्यूज़ में <clears throat> कि बजट, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अनाउंस किया क्या कि थर्टी परसेंट टैक्स लिया जाएगा ऑन वर्चुअल डिजिटल एसेट। तो ये वर्चुअल डिजिटल एसेट क्या होता है? ऐसी कोई भी इन्फोग्राफिक्स, कोई कोड, कोई टोकन Generated through cryptographic means, जो कि रियलिटी में कहीं नहीं दिखता है, उसकी क्रिप्टोग्राफी से बनाया गया। क्रिप्टोग्राफी क्रिप्टो टेक्नोलॉजी से बनाया गया, जो कि आपने सुना होगा ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। तो उस ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी से जो भी इस तरह का चीज़ बनाया जाएगा उसे बोलेंगे वर्चुअल डिजिटल एसेट। बात समझ में आ रही है? ये जो वर्चुअल डिजिटल एसेट होगा इसमें हम उस चीज़ को नहीं शामिल करेंगे जो कि अभी इंडियन गवर्नमेंट या सेंट्रल बैंक जो है आरबीआई बहुत जल्द डिजिटल करेंसी लाने वाली है, या फॉरेन मान लो कोई कंपनी का भी डिजिटल करेंसी होता है, उसको हम वर्चुअल डिजिटल एसेट नहीं बोलेंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो कंट्री का जो है क्या अपना स्पेसिफिक होगा जिसमें कि लीगल बैकिंग्स होगा। लीगल बैकिंग क्या मतलब क्या, यदि आपके पास आज टेन रुपीज़ का नोट्स है, नोट है, यदि उस टेन रुपीज़ की वैल्यू डिग्रेड भी हो जाए तो उस वैल्यू को मतलब कौन, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपको ऑलवेज पे करने के लिए रेडी है, बट कोई नहीं जानता है कि बिटकॉइन के पीछे कौन है। तो दैट्स वाई इसे हम वर्चुअल डिजिटल एसेट बोलते हैं। ये डिफरेंट होगा डिजिटल करेंसी से जो कि आरबीआई रिलीज करेगा। तो क्रिप्टोग्राफिक मीन से जो होगा उसे वर्चुअल डिजिटल एसेट बोलते हैं। इसमें एक चीज़ और अभी आगे आपको इसी आर्टिकल में दिया हुआ है नॉन फंजिबल टोकन के बारे में भी, तो यहीं पे देख लेते हैं नॉन फंजिबल टोकन और नॉन फंजिबल एसेट्स का मतलब क्या होता है। ऐसे टोकन फिर वही समझ रहे हैं जो इसी मेथड से बनेगा, तब तो वर्चुअल डिजिटल एसेट में हम उसकी बात कर रहे हैं, तो उसे ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी से बननी चाहिए, होनी चाहिए। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी क्या है आप साइंस में पढ़ेंगे, नहीं पढ़े होंगे तो we will discuss later what is blockchain technology. तो ये एक एसेट होता है made by cryptographic technology, non replaceable having digital signature. ये बहुत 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 इसकी सबसे इम्पोर्टेंट लाइन क्या है ना कि जो भी नॉन फंजिबल एसेट होगा उसमें डिजिटल सिग्नेचर होगा। मतलब क्या, ऐसे समझो, <clears throat> जैसे मान लो आपने ये तो जान, आपको इतना पता होगा कि बिटकॉइन अभी मार्केट में चल रहा है। किसी इंसान के पास ऐसे समझो कि उसके पास फाइव बिटकॉइन अवेलेबल है, अभी प्रेजेंट में पाँच बिटकॉइन है, ठीक है। तो फाइव बिटकॉइन है, किसी पर्सन को एक बिटकॉइन देनी है, उसे ट्रेड किया है, तो उस पाँच में से कोई भी एक दे सकता है। जैसे आपके पास दस रुपीज़ का नोट, पाँच फाइव पीस टेन रुपीज़ का नोट्स है, आपने दस रुपीज़ का क्या किया, मान लो दस रुपीज़ का चाय पिया, तो ऐसा थोड़ी ज़रूरी है कि उसमें से कोई एक पार्टिकुलर नोट ही उसे देना है, उस पाँच में से कोई भी एक आप दे सकते हो। यही तो ये सारी चीज़ होती है इसमें वर्चुअल डिजिटल एसेट में। बट वर्चुअल डिजिटल एसेट का एक स्पेशल टाइप जो हमने बनाया है नॉन फंजिबल एसेट, उसमें इस तरीके का एक मान लो हमने बनाया जिसमें कि हमने जिस पर्पस के लिए इस इस एसेट को बनाया है वो बस उसी में काम आएगा। हमने यदि इसमें अल्फ़ा बीटा गामा लिखा है तो ये इसी के लिए काम आएगा। हमने किसी को मान लो बना दिया क्या चलो कि तुम्हें किडनी ट्रांसफ़र के लिए एक हम एक एग्जांपल बात करना है, नॉन फंजिबल एसेट बना के दे दिया, उसमें डिजिटली सिग्नेचर लिख दिया, तो वो बस उसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए वर्क होगा, अनदर किसी चीज़ के लिए वर्क नहीं होगा। इसकी यूजेस कहाँ कर किया जा रहा है अभी? इसकी uses art, gift, design, music में हो रहा है। इससे क्या पता चलेगा? रियल ऑनर आइडेंटिफाइड, क्यों उसमें डिजिटल सिग्नेचर है। मान लो कि एक इंसान ने पिकासो की रियल पेंटिंग खरीदी और उसमें क्या है कि डिजिटल सिग्नेचर किया हुआ है कि हाँ चलो एक्स वाई जेड। तो इस अब मार्केट में क्या होता है, एक पेंटिंग की हज़ारों कॉपी मिल जाती है आप, तो इससे ये थोड़ी पता चलता है कि उसके पास वो ओरिजिनल कॉपी है कि फोटो स्टेट वाला है। तो लेकिन जिसमें डिजिटल सिग्नेचर है वो एकदम क्लियरली बताएगा कि रियली में पिकासो के पेंटिंग इस पर्सन ने खरीदी थी, इसमें डिजिटल सिग्नेचर है, यही पर्सन इसका ऑनर है। ये नॉन फंजिबल एसेट की बात होती है। गवर्नमेंट ने अभी क्या बोला कि जितने गवर्नमेंट ने अनाउंस किया थर्टी परसेंट हम टैक्स लेंगे वर्चुअल डिजिटल एसेट पे जब ये वर्क करेगा कॉमर्शियल एक्सचेंज। कॉमर्शियल एक्सचेंज का मतलब क्या, दो पर्सन है, ए बी, ए सेल कर रहा है, बी बाय कर रहा है, तो जब ऐसा सेल और बाय कॉमर्शियली लेवल पे होगा तो उस पर तीस परसेंट उसे टैक्स देना होगा। और यदि ये चीज़ कोई पर्सन सी और डी है, ये दोनों दोस्त है, एक दूसरे को गिफ्ट दे रहा है, डोनेशन दे रहा है, उसे वन ओनली ये तीस परसेंट टैक्स नहीं देना होगा, वन परसेंट उसका टी डी एस कटेगा, tax deducted at source that is known as T D S. ये पूरी की पूरी आर्टिकल इसमें है। अब आप इसे पढ़ेंगे तो हर कुछ समझ में आ जाएगी। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल है non tax revenue. Non tax revenue, government को जो भी पैसे आती है, जो हमने बात किया था बजट में, तो गवर्नमेंट को ए वन साइड से मनी आती है एंड अनदर साइड से मनी वो खर्च करते हैं। तो जो मनी इनकम जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को होती है, ये दो लेवल पे आती है पैसा। एक तो टैक्स से आती है, जो इनकम टैक्स होती है, कॉर्पोरेट टैक्स होती है, जीएसटी होती है। अनदर आता है नॉन टैक्स अमाउंट से। नॉन टैक्स अमाउंट से गवर्नमेंट को पैसा कैसे आएगा? मान लो आपसे वो फ़ी लेता है गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में, आपसे वो फ़ाइन कलेक्ट करता है, आपसे वो और क्या करता है, मान लो कि गवर्नमेंट को पैसा कहाँ से आती है, नॉन टैक्स की बात करें तो गवर्नमेंट, मान लो कि गवर्नमेंट के पास बहुत सारा पीएसयू है, बड़ी बड़ी कंपनी है, ओएनजीसी है, कोल इंडिया है, इसकी बेनिफिट से पैसा जो गवर्नमेंट को आता है वो हो गया। गवर्नमेंट मान लो कुछ क्या करता है, अपने एसेट को सेल भी करता है, एसेट को बेचता भी है। तो जैसे मोनिटाइजेशन अभी आप प्रोग्राम सुना होगा, कई सारे एयरपोर्ट को मान लो हम लोग यदि बेच रहे हैं, एयर इंडिया को हमने बेचा, वो सब पैसा जो है जो इस अकाउंट में जाएगा उसे नॉन टैक्स रेवेन्यू बोलेंगे।
क्लियर है? Non tax revenue income earned by government from source other than taxes से। इसमें क्या होता है, इंटरेस्ट रिसिप्ट होता है। इंटरेस्ट रिसिप्ट हमने बात किया था कि लोन, जैसे मान लो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने श्रीलंका को दे दिया, उससे जो इंटरेस्ट मिलेगा वो भी टैक्स तो है नहीं, तो ये पैसा इसमें हो गया। Dividend and profits from PSU, PSU से मान लो एलआईसी से प्रॉफिट हो रहा है तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास जाएगा। एसेट मोनिटाइजेशन क्या होता है? एसेट को मनी में कन्वर्ट करना is known as asset monetization. Government के पास सपोज करो ढेर सारी मान लो ज़मीन, रेलवे है, ये ये रेलवे ट्रैक के आसपास ढेर सारी ज़मीन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की खाली है। गवर्नमेंट ने क्या किया, तीस साल के लिए, चालीस साल के लिए ये ज़मीन जो है किसी बिजनेसमैन को दे दिया, चलिए आप यहाँ पे बड़ी बड़ी कॉम्प्लेक्स बना लीजिए, वेयर हाउस बना लीजिए। तो इससे क्या होगा कि तीस साल के लिए जो उसे रेंट मिलेगा, इसको बोलेंगे एक तरह का मोनिटाइजेशन। और डिसइन्वेस्टमेंट मतलब क्या होता है कि सरकार अपनी जो, जो गवर्नमेंट, फैक्ट, जो गवर्नमेंट कंपनी है उसकी शेयर ओनरशिप मान लो पहले गवर्नमेंट के पास है, ओनरशिप मतलब ग्रेटर देन 51% होनी चाहिए, 50% से ज़्यादा मतलब 51% है तो ओनरशिप है वो। तो गवर्नमेंट के पास मान लो अभी 90% शेयर था, 10% शेयर पीपल के पास था। गवर्नमेंट क्या करेगा, अब जो है अपना शेयर 80% कर लिया, 10% और क्या कर रहा है, पब्लिक को रिलीज कर दिया। इसे बोलते हैं डिसइन्वेस्टमेंट। और प्राइवेटाइजेशन कंप्लीटली क्या अपना ओनरशिप गवर्नमेंट जब हटा देगा उसे बात बोलते हैं privatisation. Steps of for, for asset monetization कि कोई एसेट को कैसे मोनिटाइजेशन करेंगे, तो उसके लिए क्या-क्या कैसे भी इंडिया में काम चल रहा है। तो कहता है एक नेशनल लैंड मोनिटाइजेशन कॉरपोरेशन है जो कि गवर्नमेंट की लैंड जो है, द होली गवर्नमेंट कंपनी है ये, to aggregate land from all PSUs, उसे वो सोल्ड करता है या वाउंड अप करता है, ये काम इसकी है। एक है alternative mechanism AM strategy on strategic disinvestment. कहता है क्या, AM was created तो 2019 to decide strategic disinvestment of central PSU. क्या होता है स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट? जब आप अप टू 50% आप उसकी क्या कर रहे हैं, शेयर को 50% तक जो है कि डिसइन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, मतलब उसको प्राइवेटाइज कर दे रहे हैं, पब्लिक को बेच दे रहे हैं, और उसकी जो है साथ ही साथ में भी आप उसको ट्रांसफ़र ऑफ मैनेजमेंट कंट्रोल भी आप उसे दे रहे हैं, तो इसे बोलते हैं हम लोग स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट। नेक्स्ट है नेशनल मोनिटाइजेशन पाइपलाइन। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या सोचा कि उसने एक बनाया नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन NIP।
तो एनआईपी के तहत गवर्नमेंट क्या करना चाहती थी भारत सरकार, वो उसको उन्होंने क्या रियलाइज किया, इंडिया में जो है ना, आ, यदि हमें इंडिया को मैन्युफैक्चरिंग हब बनानी है तो हमें क्या करना होगा, हमें एक बहुत अच्छा लेवल का जो है ना हमें इंफ्रास्ट्रक्चर बेस चाहिए। तो इंफ्रास्ट्रक्चर बेस में जैसे सी पोर्ट, एयरपोर्ट, रेलवे, हर जगह की अच्छी कनेक्टिविटी हो। तो इनके लिए गवर्नमेंट ने जब प्लान किया तो उसे ऑलमोस्ट 11 लाख करोड़ की लगभग बजट आई कि इतना पैसे उसे खर्च होगा, 11 लाख करोड़। तो उसने में से गवर्नमेंट ने सोचा अब इतना पैसा आएगा कहाँ से 11 लाख करोड़, तो उसने सोचा क्या 6 लाख करोड़ जो है हम नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन से कमाएँगे। मतलब देश की जो भी मेन मेन एसेट थी उसे हम 30 साल 40 साल के लिए प्राइवेट को दे देंगे और उससे जो इनकम होगी हम नया नया इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करेंगे, जिसके तहत क्या है कि एयरपोर्ट को मोनेटाइजेशन हमने किया, एयरपोर्ट को क्या किया प्राइवेटाइज कर दिया, कुछ समय के लिए प्राइवेट के हाथों में दिया। और ऐसे ऐसे बहुत सारी कंपनीज थी जिससे कि जो प्रॉफिटेबल नहीं थी, जैसे एयर इंडिया थी प्रॉफिटेबल नहीं थी तो उसे हमने बेच दिया। ये प्रोग्राम रही इसके अंतर्गत में। अब कुछ की कंसेप्ट है fiscal policy से रिलेटेड। एक बात करती है ट्विन डिफिसिट की। हमने बात किया था दो डेफिसिट कर देश को बहुत परेशान करती है, एक करंट अकाउंट डेफिसिट, एक fiscal deficit. Current account deficit जब भी बात करेंगे ट्रेड की, और वो ट्रेड में डेफिसिट होगा जो हम daily day to day life में कंज्यूम करते हैं, और फिजिकल डेफिसिट बजट के लिए होता है गवर्नमेंट की टोटल स्पेंडिंग में जितनी पैसे उसकी इनकम है, एक expenditure है, इनकम और expenditure में जो माइनस होगा, जितना पैसा गवर्नमेंट को एक्स्ट्रा खर्च करने के लिए पैसा ज़रूरत होगी तो उसे कहते हैं फिजिकल डेफिसिट। यह न्यूज़ था कि Ministry of Finance in monthly economic review cautioned the re emergence of twin deficit. उसे मतलब एक तरह से चेतावनी दी है कि twin deficit problem in economy देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट आर्टिकल है single nodal agency S N A dashboard. ये क्या है, इसे लॉन्च किया मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने। यह एक पब्लिक फाइनेंस मैनेजमेंट सिस्टम है, एक डैशबोर्ड के तरह का है, जस्ट लाइक प्लेटफॉर्म है जो कि पब्लिक फाइनेंस में हेल्प करेगा। The initiative is a part of forms which parts of P M S, P F M S reform that was initiated in 2021 regarded to how funds of centrally sponsored scheme are released, disbursed, monitored. मतलब देखो सेंटर क्या करती है, मनी रिलीज करती है, तो उसमें हमेशा से प्रॉब्लम रही है कि जब भी जितनी पैसा गवर्नमेंट भेजती है तो बीच के बहुत सारे इंटरमीडियरीज में चले जाती है। तो एक इस तरह का प्लेटफॉर्म सोचा गया जो कि एकदम पार्टिकुलर समय पे उसे रिलीज किया जाएगा, एकदम हैंड टू हैंड वो पहुंच भी जाएगा और अच्छी उसकी मॉनिटरिंग जो है क्या उसकी क्लियर होती रहेगी। तो ये एस एन ए डैशबोर्ड से हम लोग करेंगे। उसके बाद कहता है क्या status report on external डेब्ट के बारे में कि हमारे Economy में कितनी परसेंट हम बाहर से कर्ज लेते हैं, जैसे जो आ, अपनी खर्च को जैसे कि हमारी क्या थी, हमने देखा था ना फिस्कल डेफिसिट में मतलब क्या, हमें कितना पैसा दूसरे देश से कर्ज लेना पड़ रहा है टू मीट our expenditure. तो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स ने बताया क्या, 8.2% rise in India's external डेब्ट, हम इतनी परसेंट की राइज हुई है और ये बढ़ के कितना हो गया है, 620 बिलियन डॉलर, 620 बिलियन डॉलर जो है कि हमारे पास अभी एक्सटर्नल डेब्ट है। हालांकि ये चिंता वाली बात नहीं है, जीडीपी के रेशियो में दूसरे देश से कंपेयर करें तो नॉर्मल है, कोई टेंशन की बात नहीं है। नेक्स्ट आर्टिकल है टोबिन टैक्स। देखो टोबिन टैक्स क्या होता है, एक्चुअली जेम्स टॉबिन एक नोबेल लॉरिएट थे जिनके नाम से टोबिन टैक्स पड़ा। कि एक्चुअली जब इनिशियल में एफडीआई इंट्रोड्यूस हुई ना, तो एफडीआई में क्या लूप होल्स कंट्री है, जब मान लो कि कोई एक कंट्री है, अमेरिकन कंपनी एक्स कंट्री है, वो इंडिया में आके इन्वेस्ट करी, इंडिया में हाई इंटरेस्ट रेट है, मान लो यहाँ पे प्रॉफिट कमाया, जैसे ही इंडिया में क्या हुआ, इंटरेस्ट रेट डाउन हुआ, कम हुआ, तुरंत यहाँ से पैसा निकाला, वो चले गया सिंगापुर चले गया, सिंगापुर में इन्वेस्ट किया, दो दिन रखा यहाँ पे पैसा, उसको हाई रिटर्न मिल रहा है। जैसे उसको पता चल रहा है कि किसी और कंट्री में हाई इंटरेस्ट रेट है, मान लो अब वो क्या चले गया ऑस्ट्रेलिया, तो यहाँ से पैसा निकाल के ऑस्ट्रेलिया चले गया। ऐसे में क्या होता था क्या, जब इतनी जल्दी कहीं वो कम, किसी कंट्री में पैसा इन्वेस्ट करेगा, निकालेगा, इन्वेस्ट करेगा, तो उससे उस देश में Economy में डिस्ट्रक्चर प्रोड्यूस हो सकती है, आदमी का ट्रस्ट डूब सकता है कि तुरंत आ रहा है। तो इस चीज़ से बचने के लिए टोबी, जेम्स टॉबिन ने एक फार्मूला दिया कि आप क्या करो, उससे जो है ना क्या टैक्स उस पर इम्पोज कर दो, जब वो जितनी बार यहाँ से पैसे इम्पोज करेगी यदि बहुत जल्दी में, तो उस पर टैक्स इम्पोज करो। तो वही करा है कि Tobin tax is tax levied on spot currency conversion, बहुत फास्टली कन्वर्जन जब करता है with the intention of disincentivising short term, है ना, यहाँ पे शॉर्ट टर्म करेंसी स्पेक्यूलेशन। उसके बाद एक क्या कहता है, विंडफॉल टैक्स क्या होता है, usually imposed when there is a sudden increase in profit of particular sector, तो गवर्नमेंट विंडफॉल टैक्स लगाती है। मान लो देश में बहुत सारी कंपनी है, कोई एक कंपनी क्या हो रहा है ना, बट एक्सपोनेंशियली वो राइज कर रहा है, तो उससे क्या करेगा, उस पार्टिकुलर सेक्टर में गवर्नमेंट टैक्स को इंक्रीज करेगा, और वो इसलिए इंक्रीज करेगा ताकि उससे जो है क्या, उस मनी से पब्लिक वेलफेयर हो पाए, levied on the public interest. ये चीज़ यहाँ पे central has cut windfall tax on crude oil, तो अभी गवर्नमेंट ने इस विंडफॉल टैक्स को कम किया है, ठीक है, इंक्रीज नहीं कम किया है, किस पे, क्रूड ऑयल पे, and scrap petrol export levy, इस पे बात है। उसके बाद थी GAAR general anti avoidance rule. अभी हमने बात किया था बेप्स के बारे में, याद है, तो जो हमने बात किया डी टी डबल ए, इससे इसके लूप हॉल्स, इसको सही करने के लिए हमने बेप्स साइन किया कंट्री से, बट इसको मॉनिटर कौन करेगा, देख रेख कौन करेगा कि हाँ कौन सी कंट्री मतलब रियल इन्वेस्टर है, कौन सी कंट्री फेक इन्वेस्टर है, इन सभी को मॉनिटर कौन करता है? इन सभी को मॉनिटर करता है गार। गार इन्वेस्टिगेट कि हाँ कितनी, क्या रियली में कोई कंपनी की रिवेन्यू लॉस हो रही है, फॉरेन इन्वेस्टर क्या सही है गलत है, इसको करता है GAAR, general anti avoidance rule ये करता है। तो GAAR is an anti abuse provision invokes by tax authority to strike down unacceptable tax avoidance practices. जो भी टैक्स अवॉइडेंस प्रैक्टिस कर रहा है, बहुत सारी कंपनी पता है कैसे ये काम करती है रिवेन्यू लॉस वाली, कि जैसे मान लो कोई कंपनी है, आ, तो उस कंपनी ने क्या दिखाया, एक बगल उसका होता है रिवेन्यू ए कि एक उसके बाद जो है क्या कि कितनी रिवेन्यू जनरेट हम कर रहे हैं। तो रिवेन्यू में तो वो क्या करता है ना कि बढ़ा चढ़ा के दिखा देगा कि चलो हमने जो है कि जैसे मान लो कोई सामान वो खरीद के लाया सौ रुपये में, बोलेगा हमने इस सामान को थाउजेंड रुपीज़ में कमाया, और फाइनली बता देगा अरे भाई हमको तो प्रॉफिट ही नहीं हुआ, तो प्रॉफिट देखिए ना मेरे पास मात्र दस रुपये प्रॉफिट हुआ, तब आप क्या टैक्स लीजिएगा। ऐसे बहुत सारे कंपनी करते हैं जो बढ़ा चढ़ा के दिखाते थे कि मेरी इन्वेस्टमेंट ही बहुत ज़्यादा है। तो इस चीज़ पे, इस चीज़ को इन्वेस्टिगेट करने के लिए हमने बनाया GAAR, general anti avoidance rule. Next है central board of direct taxes C B D T। तो कहता है guidelines are related to applicable of new tax deducted at source T D S, benefits received in a business and और प्रोफेशन। तो जिसमें से कि ये बजट 2022-23 में एक न्यू सेक्शन इंट्रोड्यूस किया गया था 194 आर, जो कि ये कहता है क्या 10% के रेट से जो है आपको टीडीएस देना पड़ेगा, किसमें, regarding the benefit received in a business और प्रोफेशन, जब वो अमाउंट एक्सीड करेगी 20,000 से ऊपर जाएगी तो। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल है D T double A double tax avoidance act, इसको हमने डिस्कस कर लिया, अभी पूरी डिटेल में वही डिस्कस कर रहे थे D T double A plus BEPS के बारे में, तो ये कंप्लीट हो चुका है। इसमें बस एक न्यूज़ क्या याद रखनी है कि गूगल इंडिया पेमेंट, तो गूगल जो गूगल इंडिया के जो ब्रांच है वो पेमेंट कर रहा था आयरलैंड को, यूनिट को, तो, तो उस पर क्या कहा कि I T A T income tax appellate authority कि ये अमाउंट रॉयल्टी नहीं है। रॉयल्टी क्या होता है? Royalty refers to payment that is made to the owner. आप रॉयल्टी कभी भी, जैसे कोई मान लो आपने एक बुक लिखी है, तो बुक लिखी है, बुक की प्राइस जो भी आ, तो हर ईयर के एंड में आपको कुछ रॉयल्टी मिली है, तो बट बोला कि ये जो आपकी जो पेमेंट जो आप आयरलैंड को कर रहे हैं ना वो रॉयल्टी नहीं है, therefore not subject to withholding tax. Withholding tax क्या होता है, एक वो टर्म को भी जान लेना है। विथ होल्डिंग टैक्स मान लो क्या होता है कि एक कंपनी, एक पर्सन है ए, ये काम करता है इन्फोसिस में, तो इन्फोसिस को सैलरी देगी। सैलरी देते समय कुछ अमाउंट क्या होगा, विथ होल्डिंग टैक्स के रूप में इससे कट कर लिया जाएगा। मान लेते हैं क्या यदि एक लाख इसकी सैलरी है तो थाउजेंड रुपीज़ ही क्या किया जाएगा, इससे कट कर लिया जाएगा विथ होल्डिंग टैक्स के नाम से, जो कि अब इन्फोसिस इस अमाउंट को गवर्नमेंट के पास जमा कर देगी। अब साल के एंड में मिस्टर ए क्या करेगा, अपना आईटीआर भरेगा। यदि मिस्टर ए की टोटल इनकम अभी भी टैक्स स्लैब से कम है, लेस है, तो इसे वो पैसा क्या हो जाएगा, वापस मिल जाएगा। यदि टैक्स स्लैब से ऊपर है, अब मान लो कि इसे टैक्स पे करनी है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़, इसका जो है इस तरीके से विथ होल्डिंग टैक्स यहाँ पे जमा हो के पहले से ही रखा हुआ है कि टेन थाउजेंड जमा हो चुका है, तो ओनली इसे फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ जमा करना होगा। होप सो आप इसे सबको समझ गए होंगे। लास्ट में है R N O R, resident but not ordinary resident. एक न्यू टर्म है आर एन ओ आर, जैसे कि आप एन आर आई सुनते हैं, नॉन रेसिडेंट इंडियंस ये है, बट रेसिडेंट है लेकिन आप ऑर्डिनरी रेसिडेंट के तरह नहीं हैं। तो इसमें तो किसको कहेंगे आर एन ओ आर, जो कि कहता है 120 दिन स्पेंड करता है इंडिया में बट एक सौ बिरासी दिन से कम। ये 182 डे का लिमिट है एन आर आई वाला में, इसलिए नॉन रेसिडेंट इंडियंस में, इसलिए ये 120 डेज लेकिन 182 डेज से कम रहता है, पहला क्राइटेरिया। एंड अर्न 15 लाख और more from assets in India, मतलब वो जो क्या करता है क्या 15 लाख या इससे अधिक किससे कमा रहा है, इंडियन एसेट से, by the help of export और इंपोर्ट। या तो वो खुद रह के एक्सपोर्ट इंपोर्ट करता है, या फिर उसका कोई मान लो भाई है, कोई बिजनेस है, कोई स्टाफ है, वो यहाँ से उसे फैसिलिटेट करता है, वो विदेश में जाके क्या कर रहा है, क्या एक्सपोर्ट कर रहा है। और ये हालांकि ये जो पूरी की पूरी आ, काम हो रही थी तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के ही एक स्कीम थी ई पी सी जी, जिसमें की बात करते हैं export promotion capital goods. Government चाहता था कि हम एक्सपोर्ट को प्रमोट करें, उसके लिए ये टर्म आया हुआ है। और कोई भी आदमी एन आर आई स्टेटस इसलिए लेना चाहता है, एन आर आई या फिर आर एन ओ आर, उसमें उसको टैक्स बेनिफिट हो जाता है, उसको फिर इंडिया में टैक्स पे नहीं करना होता है। तो दैट्स वाई इसके लिए जो है क्या, बट इंडिया चाहता है कि मुझे एक्सपोर्ट बढ़ानी है, टैक्स तो बाद में भी हो जाएगी। उसके बाद क्या कहता है, ऑटोमेटिक एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन। हमने आपको पता है कि इंडिया की बहुत सारी अमाउंट जो है, बहुत सारे लोग स्विस बैंक में जमा रखते हैं। हर कोई, हम लोग फन में भी कहते हैं, अरे तुम तो बहुत पैसे स्विस अकाउंट में रखते हो। तो इस चीज़ को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने स्विस बैंक से एक एग्रीमेंट साइन किया है, जिसमें कि ईयरली क्या करेगा स्विस बैंक इंडिया को वो सारी डिटेल्स प्रोवाइड करेगा, कितनी अमाउंट इंडिया में कितनी इंडिविजुअल्स की यहाँ पे जमा है, तो वही उसी के बारे में कहता है क्या। और इसमें क्या देखने को मिला है, बहुत राइज देखने को मिला, मतलब इंडिया और भी ज़्यादा पैसा जमा कर रहा है स्विस बैंक में। एच पर कहता है annual data from Switzerland central bank से क्या आया, funds Parked by Indian individual and firm in Swiss bank jump to 14 year high, 14 साल में सबसे अधिक हो चुका है, 14 साल की ये हाई है। To, to fight tax fraud and evasion, जो इंडिया के लोग क्या करते थे, फ्रॉड करके वहाँ पैसा जमा करते थे, तो an automatic exchange of information in tax matters between Switzerland India has been force in since 2018 से, 2018 में हमने ये एग्रीमेंट किया, तब से हम लोग ऑटोमेटिकली एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन होता है, हम अपना इन्फॉर्मेशन उसे देते हैं, वो अपना इन्फॉर्मेशन हमें देता है। AEOI provides for the automatic exchange of a predefined set of information. हमने एक सेट बना लिया है, आपको इस इस क्राइटेरिया में इंफॉर्मेशन देनी है, प्री डिफाइंड है, उसी चीज़ का इंफॉर्मेशन दोगा बिटवीन टैक्स एंड अथॉरिटीज़ के बारे में। Between tax authority, tax authority Indian tax authority से शेयर होगा वो स्विस बैंक की टैक्स अथॉरिटी से। Under this framework detailed financial information on Indian residents हर साल स्विस बैंक प्रोवाइड करेगा। हाँ, थैंक यू सो मच, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Okay, bye bye.